नजर का इलाज तो हो सकता है, नजरिए का नहीं। ये बात मैं क्यों कह रहा हूं? किसी भी गोल को प्राप्त करने के लिए आपको अपने नजरिए को बदलने की जबरदस्त जरूरत है। आप अभी भी यदि पुराने नजरिए से पढ़ाई कर रहे हैं, पुराने तौर तरीकों से पढ़ाई कर रहे हैं या पुराने पैटर्न पर पढ़ाई कर रहे हैं, तो पिछले पांच वर्षों के पेपर उठा के देख लीजिए, एग्जाम अपने पैटर्न को शिफ्ट कर चुका है, बदल चुका है। आपको अपने नजरिए को, अपनी मनोदृष्टि को, अपने एटीट्यूड को नए पैटर्न पर शिफ्ट करने की जरूरत है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो पुराने ही तरीकों से पढ़ाई कर रहे हैं। मैं हमेशा जब भी आपके लिए वीडियोज लेके आता हूं, मैं नए-नए तौर तरीकों को आपको इसीलिए बताने की कोशिश करता हूं क्योंकि आप करंट एग्जाम के क्वेश्चंस के हिसाब से देखिए। हम लोग इंडिविजुअल रीजनिंग और इंडिविजुअल मैथ के बैच के बारे में बात कर रहे हैं। इस वीडियो के दो हिस्से हैं, शुरुआत में रीजनिंग से कर रहा हूं और संदीप सर आपको दूसरे हिस्से में गणित पढ़ाते हुए दिखेंगे। जो बैच हम लोगों का 16 जुलाई को प्रारंभ हो रहा है, उसी बैचेज के लिए हम लोग कुछ क्लासेज आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। आज संदीप सर ने गणित में बहुत जबरदस्त तरीके से कॉन्सेप्ट को लिया है। आज आप उनके वीडियो को जरूर देखेगा, आप फील करेंगे कि वास्तव में गणित की शुरुआत कहां से होती है और किस तरीके से गणित को आपको पढ़ना है और सीखना है। आपके बहुत सारे कमेंट आए, मैंने शुरुआत के जो तीन एपिसोड आपको दिए वो एक ट्रेडिशनल टॉपिक पर दिए जहां से आपके लगभग लगभग क्वेश्चन बनते हैं। आपने कहा सर लॉजिक, लॉजिकल रीजनिंग का भी एक टॉपिक आप दीजिए, तो आज लॉजिकल और एनालिटिकल रीजनिंग का एक महत्वपूर्ण टॉपिक हम लोगों ने लिया है, स्टेटमेंट और आर्गुमेंट। और मैं आपसे वादा करता हूं यदि आप पूरा एपिसोड देखते हैं तो आज से स्टेटमेंट आर्गुमेंट के सवाल आपके गलत नहीं होंगे। हालांकि जितना बैच में पढ़ाना है उतना यहां पे पढ़ाना संभव नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपसे कह रहा हूं कि पूरा वीडियो अगर आपने देखा तो स्टेटमेंट आर्गुमेंट आज से आपको गलत नहीं होगा। और मैं ये आपको दिखाना चाह रहा हूं कि ये वर्तमान के समय के एग्जाम की डिमांड है, ऐसे ही प्रश्न आ रहे हैं, इन्हीं फॉर्मेट्स पे आपको प्रश्नों को हल करना है। आज कुछ प्रश्नों के माध्यम से समझाते हुए मैं इस कठिन टॉपिक को आपके समक्ष रखता हूं। जब वीडियो लास्ट होगा तो आपको महसूस होगा कि बहुत आसान ये टॉपिक था। स्टेटमेंट एंड आर्गुमेंट, कथन एवं तर्क जिसको हम लोग कहते हैं, यदि हम इसको डिसीजन मेकिंग के हिसाब से कहते हैं तो इसको हम कहते हैं रियल डिसीजन मेकिंग, वास्तविक निर्णय, वास्तविक निर्णय। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं? देखिए, डिसीजन मेकिंग तीन प्रकार की होती है। स्टेटमेंट आर्गुमेंट जब आप पढ़ते हैं तो इसको आप कहते हैं वास्तविक निर्णय। स्टेटमेंट कंक्लूजन जब आप पढ़ते हैं तो इसको आप कहते हैं काल्पनिक निर्णय, imaginary decision making. Statement and course of action जब आप पढ़ते हैं तो इसको आप कहते हैं प्रशासनिक निर्णय। किसी भी परीक्षा को देख लीजिए, SSC, BANK, CSAT, UP triple SC, कोई भी परीक्षा ऊपर से नीचे, जो लोग लोअर का मेंस देने जा रहे हैं वहां पर 10-10 क्वेश्चन आपके एक-एक सेगमेंट से होते हैं। तो ये बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है बाद के दोनों जो टॉपिक होते हैं, स्टेटमेंट कंक्लूजन और कोर्स ऑफ एक्शन, वो भी इसी से कोरिलेट होते हैं, इसी से जुड़े हुए होते हैं। तो आइए हम लोग कथन एवं तर्क की बात प्रारंभ करते हैं और बहुत आसानी से मैं आज इस टॉपिक को पूरा आपको समझाने की कोशिश करता हूं और बताता हूं कि आपको वर्तमान परिदृश्य में एग्जाम्स के हिसाब से कैसे पढ़ना है। उससे पहले इंडिविजुअल रीजनिंग और मैथ का जो बैच हम लोग लाए हैं, ये जबरदस्त बैच, आपको मालूम है कि 16 जुलाई से इस बैच पे कक्षाएं प्रारंभ हो रही हैं। एडमिशन प्रक्रिया लगातार जारी है, बहुत सारे लोगों ने एडमिशन भी लिए हैं। तो आज के हिसाब से देखा जाए तो देखिए 13 जुलाई, 14 जुलाई और 15 जुलाई, है ना, तीन दिन आपके पास है इसमें एडमिशन प्रवेश को सुनिश्चित कराने के लिए। कैसे आप प्रवेश को सुनिश्चित करा सकते हैं? आपके कहने पर हमने इंडिविजुअल रीजनिंग के बैच को अलग कर दिया, इंडिविजुअल मैथ के बैच को अलग कर दिया। अगर आप केवल रीजनिंग पढ़ना चाहते हैं, आपके कहने पर आप केवल रीजनिंग पढ़ सकते हैं। अगर आप केवल मैथ पढ़ना चाहते हैं, आप केवल मैथ पढ़ लीजिए। अगर आप दोनों पढ़ना चाहते हैं, आप दोनों पढ़ लीजिए। फीस आधी से भी ज्यादा कम कर दी, जो शुल्क थी वो आधी से भी ज्यादा कम है दोनों विषयों की और कॉम्बो की। क्लियर? ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है संस्थान का। इस व्हाट्सएप नंबर पर आपको कुछ भी पढ़ना हो, आप एंट्री एमआर लिखकर भेज दीजिए, हमारी टीम आपसे संपर्क करेगी और जो आपको संदेश प्राप्त होगा उसमें अलग-अलग आपको ये जानकारी दी होगी कि किस बैच को ज्वाइन करने के लिए आपको क्या कहना है। हम लोग इस बैच में बहुत जबरदस्त तरीके से मनोयोग से मेहनत करने चल रहे हैं। मैं आपसे वादा करता हूं इस चीज का कि जिसको बिल्कुल भी जो बिगिनर्स हो या जिसने कहीं भी मैथ रीजनिंग पढ़ी हो, एक बार आप पढ़ के देखिए। मैंने कहा ना, नजर का इलाज किया जा सकता है, नजरिए का नहीं। यहां पर हम आपका नजरिया बदल लेंगे, ना केवल रीजनिंग में बल्कि पूरी तैयारी के प्रति हम आपका नजरिया बदल लेंगे, क्योंकि इंडिविजुअल बैच में हमारी कोई सीमाएं नहीं होती, हम सिखाने के लिए आजाद होते हैं और हम 16 जुलाई से बहुत जबरदस्त तरीके से इसको करने चल रहे हैं। तो आइए, इंतजार मत कीजिए। बाकी अगर कोई शंका समाधान आपको लग रहा हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जो नंबर चल रहे हैं, इन नंबर्स पर फोन करके भी आप अपने प्रवेश को सुनिश्चित करा सकते हैं। अब कुछ ही दिन बचे हैं, क्योंकि इस बैच में बार-बार प्रवेश प्रक्रिया चालू आपकी नहीं रहेगी। क्लियर? आइए, स्टेटमेंट आर्गुमेंट, कथन एवं तर्क, इसको हम वास्तविक निर्णय क्यों कहते हैं, इसको समझने से पहले यह समझते हैं कि इसके दो भाग होते हैं। जब पेपर में आपको दिया होता है तो ये जो हिस्सा होता है स्टेटमेंट, यह हिस्सा कथन के रूप में होता है और आर्गुमेंट जो हिस्सा होता है तर्क के रूप में होता है। ये आपका उत्तर का हिस्सा है, आंसर होता है, इसको आपको आंसर करना होता है, और ये आपके क्वेश्चन का हिस्सा है, प्रश्न का हिस्सा है। आपको बताना होता है कि दिए हुए तर्क प्रबल हैं या दुर्बल है। मतलब दिया हुआ आर्गुमेंट जो है या तो स्ट्रांग आर्गुमेंट होगा या तो वीक आर्गुमेंट होगा। हमें इस टॉपिक में यही खोज करनी होती है कि ऐसे कौन से वो आधार हैं, ऐसे कौन से वो नॉर्म्स हैं, कौन से वो मानक हैं जिनके आधार पर हम ये तय करते हैं कि जो आपका तर्क है वो प्रबल होता है या तर्क क्या होता है, दुर्बल। फिर मैंने आपको बताया कि इस टॉपिक को हम वास्तविक निर्णयन भी कहते हैं। तो इस टॉपिक को हम वास्तविक निर्णयन क्यों कहते हैं? वास्तविक निर्णयन क्यों कहते हैं? क्योंकि ये तय करने के जो आधार होते हैं कि आपका जो तर्क है वो प्रबल है कि वो दुर्बल है, वह हमारे समाज में प्रचलित नीति नियमों के आधार पर होते हैं, हमारी संवैधानिक व्यवस्थाओं के आधार पर होते हैं, या वो सभी आधार वही होते हैं जिनसे हमारा समाज बंधा हुआ है और हमारा समाज संचालित हो रहा है। जो हमारे समाज को गवर्न करने के नियम है वही आपके स्टेटमेंट और आर्गुमेंट को खोजने के भी नियम है, थोड़ी बहुत तकनीकी विशेषताओं के आधार। अगर हम व्यवहारिक रूप से इसको देखें तो बहुत आसानी से यहां से हम प्रश्न उत्तर हल कर सकते हैं। आप अगले 20 मिनट मेरे साथ रहिए, ये टॉपिक गलत होना समाप्त हो जाएगा। फिर आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि कैसा फील आप इस समय कर रहे हैं इस टॉपिक के साथ। जैसे मान लीजिए मैं पहला सवाल लेता हूं, चलिए नीचे एक कथन तथा उसके बाद एक तर्क, दो तर्क दिए गए हैं और आपको बताना है कि तर्क पहला प्रबल है, दूसरा प्रबल है। इस तरीके का निर्देश आपको दिया जाता है जब भी आपसे कोई ये प्रश्न आपसे पूछा जाता है। आप प्रश्नों के स्वरूप को लेते हैं। जैसे पहला प्रश्न है, क्या पेड़ों की कटाई पर प्रतिबंध लगा देना चाहिए? समझिएगा इसको, है ना। देखिए तर्क क्या होता है, जब हम किसी को वो बात समझाते हैं उसके प्रश्न पर, उस बात को हम क्या कहते हैं, तर्क। जैसे आपने हमसे पूछा क्या पेड़ों की कटाई पर प्रतिबंध लगा देना चाहिए, तो मेरे पास इसके कई तर्क हैं। हां, पेड़ों की कटाई पर प्रतिबंध लगा देना चाहिए क्योंकि ये मिट्टी के कटान को रोकते हैं। दूसरा तर्क हो सकता है, हां पेड़ों की कटाई पर प्रतिबंध लगा देना चाहिए क्योंकि हमको ये शुद्ध वायु देते हैं। तीसरा तर्क हो सकता है, हां पेड़ों की कटाई पर प्रतिबंध लगा देना चाहिए क्योंकि हमारे मानसून चक्र को बनाने में सहायक होते हैं, हमारे वर्षा क्रम को बनाए रखते हैं। चौथे ने कहा हां पेड़ों की कटाई पर प्रतिबंध लगा देना चाहिए क्योंकि ये हमें सुंदर छाया देते हैं, स्वस्थ वायु देते हैं। ऐसे सौ तर्क हो सकते हैं जो इस कथन के साथ पुष्ट हो सकते हैं। तो सबसे पहले तो हमें यह समझने की कोशिश करनी है कि जो कथन होता है, ये कथन तो आपका प्रश्न है, तर्क क्या होता है, जो इस कथन से जुड़ी हुई चीजें होती हैं वो तर्क होती है। ध्यान रखिएगा, कथन जो लिखा हुआ है, स्टेटमेंट जो लिखा हुआ है, उसकी पुनरावृत्ति कभी भी तर्क में नहीं की जा सकती। मतलब जो कथन लिखा हुआ है, इस कथन की हां और ना के साथ पुनरावृत्ति आप तर्क में नहीं कर सकते, क्योंकि वो तर्क कहलाएगा ही नहीं। यदि किसी कथन की पुनरावृत्ति हां और ना के साथ तर्क में कर दी जाती है तो वो तर्क होता ही नहीं, ऐसा तर्क तुरंत ही दुर्बल मान लिया जाता है। जैसे मान लीजिए आपका कथन क्या है बताइए, क्या पेड़ों की कटाई पर प्रतिबंध लगा देना चाहिए, और मैं बोलूं तर्क में हां पेड़ों की कटाई पर प्रतिबंध लगा देना चाहिए। इसका मतलब है आपने केवल मेरे स्टेटमेंट पर सहमति और असहमति व्यक्त की। सहमति व्यक्त करेंगे तो हां लगा देंगे, असहमति व्यक्त करेंगे तो ना लगा देंगे, लेकिन आपने तर्क नहीं दिया बल्कि उसी कथन की पुनरावृत्ति कर दी। जब कथन की पुनरावृत्ति तर्क में हां और ना के साथ कर दी जाए, ऐसे तर्क हमेशा दुर्बल तर्क होते हैं, वीक आर्गुमेंट्स होते हैं। बिल्कुल बेसिक से समझना शुरू करिए। जैसे यहां पे बेटा लिखा है, देखिए, क्या पेड़ों की कटाई पर प्रतिबंध लगा देना चाहिए, तो यहां पे क्या लिखा है, हां पेड़ों की कटाई पर प्रतिबंध लगा देना चाहिए। ये तर्क दुर्बल तर्क क्यों हो गया? क्योंकि बेटा ये तर्क है ही नहीं, बल्कि कथन की पुनरावृत्ति तर्क में, कथन का रिपीटेशन तर्क में यदि हां और ना के साथ कर दिया जाए तो ऐसा तर्क हमेशा दुर्बल तर्क होता है। तो बताइए क्या हो गया, दुर्बल हो गया। दूसरा, हां, अब इसने भी सपोर्ट किया हां, क्योंकि पेड़ हमें ऑक्सीजन प्रदान करते हैं जो जीवन के लिए उपयोगी है। ये तर्क क्या है बताओ, प्रबल है। अब यहां से हमें दो सीख मिली, क्या? पहला, पर्यावरण और स्वास्थ्य से जुड़े हुए तर्क हमेशा प्रबल होते हैं यदि वे मानव जीवन की सकारात्मक दिशा में हो, मानव जीवन को पॉजिटिव फेज में ले जा रहे हो। फिर समझिए, पर्यावरण और स्वास्थ्य से जुड़े हुए जो तर्क होते हैं वो हमेशा प्रबल होते हैं, उनको कभी भी अपोज नहीं किया जा सकता। स्टेटमेंट और आर्गुमेंट में सबसे प्रायोरिटी पर जो आर्गुमेंट्स रखे जाते हैं वो हेल्थ और एनवायरनमेंट से जुड़े हुए होते हैं। तो हेल्थ और एनवायरनमेंट से जुड़े हुए जो तर्क होते हैं वो हमेशा प्रबल होते हैं, एक बात। तो पहली चीज तो ये क्लियर हो गई है ना। और दूसरी बात, ये सकारात्मक बात है कि हमें पेड़ नहीं काटना चाहिए। हमारे समाज में भी ये प्रचलन है कि हमें पेड़ लगाना चाहिए, और हमारे समाज में जो चीजें प्रचलित हैं, हमारी जो नैतिक शिक्षाएं हैं, हमारे जो नैतिक आधार हैं, जो मूल कर्तव्य हैं, जो संवैधानिक व्यवस्था है, उनके आधार पर लिए गए तर्क हमेशा क्या होते हैं, प्रबल होते हैं। तो दूसरा तो प्रबल हो गया। और पहले में हमें क्या सीख मिली, क्या बताइए, कि यदि कथन की पुनरावृत्ति हां और ना के साथ तर्क में कर दी जाए तो ऐसे तर्क क्या होते हैं, दुर्बल होते हैं। तो मैंने इसके कॉन्सेप्ट को भी बेटा यहां पर लिखा है, देखिए यहां पर लिखा हुआ है, यदि कथन में कही गई बात की पुनरावृत्ति, है ना, आपको जब मैटर मिलेगा इंडिविजुअल मैथ और रीजनिंग के मैच में तो इसी प्रकार बाइलिंगुअल मिलेगा, है ना। जो चीज हिंदी में लिखी होगी वो चीज इंग्लिश में भी मेंशन होगी। सीबीएसई बोर्ड के स्टूडेंट्स को भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो क्या लिखा है, यदि कथन में कही गई बात की पुनरावृत्ति तर्क में कर दी जाए तो ऐसे तर्क क्या होते हैं, दुर्बल होते हैं। अब मैं इंग्लिश पढ़ के आपका समय जाया नहीं करूंगा और इसी को उदाहरण के रूप में आपने वहां पर क्या किया है, समझा है। क्लियर हुई बात? चलिए दूसरे पर आते हैं। दूसरे एक कॉन्सेप्ट को समझाऊंगा एक तरीके से। क्या सरकार को कृषि आय पर भी टैक्स लगाना चाहिए? तर्क देखिए, हां सरकार को कृषि आय पर भी टैक्स लगाना चाहिए, तर्क। हां सरकारी खजाने को भरने का यही एकमात्र तरीका है। नहीं, हमारी 80% जनसंख्या ग्रामीण क्षेत्रों में रहती है। समझ लीजिए, देखिए जब किसी भी तर्क में, जब किसी भी तर्क में केवल यही एकमात्र, यही एकमात्र, बस यही एक, बस यही एक जैसे रिजिड टर्म्स आते हैं, रिजिड टर्म्स आते हैं, तो ऐसे तर्क हमेशा दुर्बल होते हैं। इसका तो यही एकमात्र चारा है, यही एकमात्र तरीका है इससे उबरने का, केवल यही तरीका इसको बचा सकता है। जब किसी तर्क में केवल, बस यही एक, यही एकमात्र जैसे शब्द आएंगे, वो तर्क हमेशा क्या हो जाएगा, दुर्बल हो जाएगा। आप इस अवधारणा को याद रखिएगा, आगे इसके प्रश्न आएंगे। क्या केवल यही एकमात्र, बस यही एक जैसे जब टर्म्स आते हैं तो ऐसे तर्क क्या होते हैं, दुर्बल होते हैं। हाँ सरकारी खजाने को भरने का यही एकमात्र तरीका है। अब आपने जैसे यही एकमात्र तरीका कहा, ये बताइए क्या हो गया, दुर्बल हो गया। दूसरा, नहीं हमारी 80% जनसंख्या ग्रामीण क्षेत्रों में रहती है। गलत सरकारी आंकड़े अगर कभी भी दे दिए जाए तो गलत सरकारी आंकड़ों पर आधारित तर्क हमेशा दुर्बल होते हैं। मतलब गलत सरकारी आंकड़े अगर हमें कभी प्रदान कर दिए जाएं, जैसे क्या लिखा है 80% गलत है, जबकि हमारी 68% जनसंख्या ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करती है लगभग लगभग, तो ये तर्क क्या हो जाएगा, दुर्बल। तो यहां से हमने दो चीजें सीखी। क्या, पहली चीज क्या सीखी, यदि केवल यही एकमात्र, बस यही एक जैसे शब्द रिजिड टर्म्स अगर किसी तर्क में आते हैं तो वो तर्क क्या होता है बताइए, दुर्बल तर्क का उदाहरण होता है। और दूसरा क्या सीखा हमने कि यदि गलत सरकारी आंकड़े कहीं पर दे दिए जाए तो गलत सरकारी आंकड़ों पर आधारित तर्क जो होते हैं हमेशा क्या होते हैं, दुर्बल होते हैं। आइए, तो यहां पर देखिए हम लोगों ने लिखा है गलत सरकारी आंकड़ों पर आधारित जो तर्क होते हैं वो क्या होते हैं बताइए, दुर्बल होते हैं, वीक आर्गुमेंट्स होते हैं। क्लियर करिए। चलिए फिर एक उदाहरण लेता हूं, नई चीज आपको समझाता हूं। आइए तीसरा, क्या हमें अहिंसा में विश्वास रखना चाहिए? बहुत आसान तरीके से एक चीज समझिए आप लोग, क्लियर है? देखिए, किसी व्यक्ति, किसी किताब, किसी अखबार, चाहे वो व्यक्ति कितना भी सर्वमान्य स्वीकार क्यों ना हो, चाहे वो किताब कितनी भी सर्वमान्य स्वीकार क्यों ना हो, चाहे वो रामायण हो, चाहे वो महाभारत हो, चाहे वो कुरान हो, चाहे वो गीता हो, चाहे वो न्यू टेस्टामेंट बाइबल हो, किसी भी किताब को अगर कोट कर दिया जाए, किसी भी व्यक्ति को कोट कर दिया जाए, चाहे वो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी हो, नेल्सन मंडेला हो, कोई भी हो, है ना, किसी भी व्यक्ति या उसकी शिक्षाओं पर आधारित जो तर्क होते हैं वो हमेशा दुर्बल होते हैं, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति अलग-अलग शिक्षाओं को मानने वाला होता है। हो सकता है उस उद्देश्य, काल और परिस्थिति में वो शिक्षाएं प्रासंगिक हों, रिलेवेंस हो, लेकिन इस उद्देश्य, काल और परिस्थिति में वो शिक्षाएं रिलेवेंसी नहीं रखती हो। तो याद रखिएगा, किसी भी व्यक्ति, किसी भी किताब, किसी भी अखबार या उसकी शिक्षाओं पर आधारित या उसके नाम के साथ कोट किए गए तर्क हमेशा क्या होते हैं, दुर्बल होते हैं। क्लियर? अब यहां पर देखिए, बेसिक कॉन्सेप्ट में यहां पे समझा रहा हूं, लेकिन बहुत सारी परीक्षाओं के सवाल तो यहीं से क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि यहां पे दो प्रकार के सवाल बनते हैं। एक तो आपके बनते हैं बेसिक सवाल, जो टर्मिनोलॉजीज के आधार पर आप अलग करते हैं, और आईएएस के और BANK पीओ के जब आप पेपर देते हैं तो वो आपके बनते हैं लैंग्वेज बेस्ड सवाल, जिसमें लैंग्वेज होती है और उनके रिलेशन होते हैं परसेप्शन के, उस लैंग्वेज के आधार पर हम उसको अलग करते हैं। जब मैं, मैं आपको बैच में पढ़ाऊंगा तो जब पीओ के सवाल मैं आपको पढ़ाऊंगा और सी सेट में जो आईएएस में आपके सवाल पूछे जाते हैं वो जब आपको पढ़ाऊंगा तो आप और आनंदित हो उठेंगे, आपको और मजा आएगा। फिलहाल इधर आप इसको समझिए, इससे आपको पूरा बेसिक्स क्लियर होगा और कल मैं इस पर एक और जबरदस्त क्लास लूंगा। तो यहां पे क्या लिखा है, क्या हमें अहिंसा में विश्वास रखना चाहिए? हम मैंने क्या कहा, हाँ, गांधी जी अहिंसा में विश्वास रखते थे। किसी व्यक्ति या उसकी शिक्षाओं या उसके नाम के साथ कोट किए गए तर्क हमेशा क्या होते हैं बताइए, दुर्बल होते हैं। क्योंकि गांधी जी के नाम के साथ कोट किया गया इसलिए तर्क क्या है, दुर्बल। दूसरा, अहिंसा जीवन यापन हेतु एक उत्तम मार्ग है, हमें इसका अनुसरण कर सकते हैं, बिल्कुल सही है। और अहिंसा परमो धर्मा, बहुत सारे लोग अहिंसा पे चल रहे हैं। यहां पर एक अच्छी सकारात्मक नैतिक शिक्षा दी गई है जिसको देश में बहुत सारे लोग अनुसरण करते हैं। यहां पर किसी भी व्यक्ति के नाम को कोड नहीं किया गया, बल्कि यह हमारे समाज को सकारात्मक दिशा में ले जा रहा है। इसलिए ये जो तर्क होगा, ये तर्क क्या हो जाएगा बताओ बेटा, प्रबल हो जाएगा मेरे बच्चे। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ? हाँ, तो सिलेक्शन के लिए इंडिविजुअल बैच को ज्वाइन करिए, नीचे नंबर है और तीन दिन प्रवेश चल रहे हैं, है ना, तीन दिन प्रवेश चल रहे हैं। आजकल परसों खूब प्रवेश लीजिए और सोलह तारीख से धुआंधार हम लोगों के यहां जुड़ जाइए। तीसरे का कॉन्सेप्ट समझिए, किसी व्यक्ति विशेष एवं उसकी शिक्षाओं पर आधारित तर्क क्या होते हैं? दुर्बल। इसको थोड़ा सा और बड़ा कर लीजिए कि किसी व्यक्ति विशेष, किसी अखबार, किसी किताब या उसमें कोट की गई चीजों पर आधारित तर्क क्या होते हैं? दुर्बल होते हैं। ये सारे प्रश्न आपसे पीसीएस के एग्जाम में, यूपी ट्रिपल एससी के एग्जाम में, SSC के एग्जाम में, सीपीओएसआई के एग्जाम में पूछे गए हैं, सेंट्रल की परीक्षा में पूछे गए, वहीं से ये सारे प्रश्न उठाए गए हैं। आइए आगे चलते हैं, चौथे प्रश्न से समझते हैं क्या लिखा है। हाँ चलिए, किसी व्यक्ति किसी व्यक्ति, किसी धारणा, किसी अखबार नेता की बात पर जो मैंने ऊपर समझाया उसको यहां पे अलग से दिया गया है। क्लियर? चलिए आइए, अब देखिए क्यों बच्चों को न्यायिक रूप से यह जिम्मेदारी सौंपनी चाहिए कि वे अपने मां-बाप की बुढ़ापे में देखभाल करें। देखो अब आप देख रहे हैं कि बहुत सारे वृद्धाश्रम बन रहे हैं और जो है जिन लोगों ने हमें पढ़ा लिखा के बड़ा किया है, आज उन लोगों जब हम अपना जो है बड़े हो जाते हैं तो हमें लगता है कि वो लोग हमारी प्राइवेसी में डिस्टरबेंस कर रहे हैं। नया यूथ है, नए लोग हैं, तो अलग-अलग तरीके से देख रहे हैं। वृद्धाश्रम की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। ये हमारी परवरिश के लिए एक तो है सोचने वाली बात है, क्या ऐसा होना चाहिए? बिल्कुल नहीं होना चाहिए। उसी पे एक प्रश्न बनाया गया है, क्या बच्चों को यह न्यायिक रूप से यह जिम्मेदारी सौंपनी चाहिए कि वे अपने माँ-बाप की बुढ़ापे में देखभाल करें? अरे माँ-बाप ही हमारे ईश्वर हैं, हमें इस इनके लिए न्याय की क्या जरूरत है, न्यायिक जिम्मेदारी की क्या जरूरत है, ये तो हमारा कर्तव्य है। हाँ, इस तरीके के मसले केवल, मैंने आपसे क्या बताया था, यदि किसी तर्क में केवल बस यही एकमात्र, बस यही एक जैसे रिजेक्ट टर्म आते हैं तो वो क्या होता है, दुर्बल होता है। हाँ, केवल यही एक गरीब माँ बाप को थोड़ी सी सहायता दे सकता है, ये भी क्या हो जाएगा, दुर्बल हो जाएगा। देखिए गरीब माँ बापों के साथ तो ये दिक्कत है नहीं, क्योंकि गरीब माँ बाप कहाँ रहते हैं बताइए, ग्रामीण क्षेत्रों में रहते हैं। और ग्रामीण क्षेत्रों में जब तक पिता रहता है या बाबा जी रहते हैं तब तक उनका अनुशासन चलता है, वहां पर बच्चा कभी भी बड़ा नहीं होता। अगर बच्चा कभी ऐसी इच्छा भी जाहिर करता है कि हमें अपना स्वामित्व चाहिए, तो कम से कम 20 डंडा पिताजी या बाबा जी उसको मारते हैं और किसी भी समय उसको घर से बाहर कर दिया जाता है। 38 साल में भी वो घर से बाहर रोड पर आ जाता है, क्योंकि गांव में जो गांव से जिनके रूट्स हैं, गांव में ये सब चीजें नहीं है कि आप वृद्धाश्रम में चले जाइए कहीं, वहां पर जलवा कायम है बुजुर्गों का, वहां पे 20 डंडा मार देंगे, वो तो वृद्धाश्रम और अनाथाश्रम नहीं जाएंगे, आप घर से बेघर तुरंत हो जाएंगे। क्योंकि जब तक हमारा बुजुर्ग है गांव का, वो बुजुर्ग बहुत डिसिप्लिन है, बहुत अनुशासित है। आप लोगों ने नजदीक से देखा होगा। ये तो एक चर्चा थी, लेकिन यहां समझ लीजिए दोनों में चूंकि केवल लगा हुआ है इसलिए दोनों क्या हो जाएंगे, दुर्बल हो जाएंगे, क्योंकि मैं इस कॉन्सेप्ट को आपको बता चुका हूं। यहां पर देखिए बेटा, इसको आप देख लीजिए, कि यदि किसी तर्क में केवल बस यही एक, यही एकमात्र जैसे शब्द होते हैं तो वो तर्क क्या होते हैं? दुर्बल होते हैं। क्लियर हुई बात? चलिए छठवें पे चलते हैं, आराम से समझिए, है ना। जब बैच में पढ़ाऊंगा तो और जबरदस्त तरीके से पढ़ाऊंगा, है ना। यहां पर थोड़ा सा आराम से समझने की कोशिश करिए, वहां पर तो बहुत आनंद आएगा। मैं आपको केवल एक झलक दिखा रहा हूं कि कैसे हम आराम से इन टॉपिक्स को पढ़ते हैं, हमें परेशान होने की जरूरत नहीं है। समझिए, देखिए, यदि किसी देश से या उस देश की नीतियों से तुलना अपने देश की कर दी जाए तो ऐसा तर्क हमेशा दुर्बल होता है। मान लीजिए हमारे देश की नीतियां अलग हैं, दूसरे देश की नीतियां अलग हैं। जब हम अपने देश की तुलना किसी और देश से कर देते हैं तो ऐसे जो तर्क होते हैं वो हमेशा क्या होते हैं? दुर्बल होते हैं। मतलब अपने देश और अपने देश की नीतियों की तुलना कभी भी किसी भी व्यक्ति से या किसी भी देश, अन्य देश से नहीं की जा सकती, उस देश की नीतियों से नहीं की जा सकती। अब यहां लिखा है, क्या हमें कंप्यूटर का प्रयोग करना चाहिए? बिल्कुल करिए, पूरी दुनिया कर रही है, कोई दिक्कत नहीं है। क्या हमें कंप्यूटर का प्रयोग करना चाहिए? तो क्या लिखा है? तर्क, हां अमेरिका में कंप्यूटर का प्रयोग हो रहा है। अब यह तर्क दुर्बल हो गया क्योंकि किसी देश और उस देश की नीतियों के साथ अगर हम अपने देश की तुलना कर दें तो ये तर्क क्या होता है बताइए? दुर्बल होता है, है ना। तो क्या हमें कंप्यूटर का प्रयोग करना चाहिए? हमें कंप्यूटर का प्रयोग करना चाहिए, यहां तक तो ये प्रबल था, लेकिन अमेरिका में कंप्यूटर का प्रयोग हो रहा है इसलिए हमें कंप्यूटर का प्रयोग करना चाहिए, दुर्बल हो गया क्योंकि किसी देश से अपने देश और उस देश की नीतियों की तुलना नहीं कर सकते। क्लियर? दूसरा, विकसित देश कंप्यूटर का प्रयोग करते हैं, यह भी दुर्बल है क्योंकि विकसित और विकासशील देश से यहां पर तुलना कर दी। मैं फिर कह रहा हूं, किसी वर्ग से और किसी वर्ग से किसी देश से अगर अपने देश की तुलना हो गई तो वो तर्क तुरंत क्या हो जाएगा? दुर्बल। ये मैं कुछ ऐसे सटीक टर्मिनोलॉजीज निकाल के आपको बता रहा हूं जहां से आपके 90% सवाल हल होते हैं बिना कुछ सोचे हुए। अगर 10-20 सवाल भी इस कॉन्सेप्ट पर प्रैक्टिस कर लिए तो स्टेटमेंट आर्गुमेंट में कभी भी दिक्कत नहीं आएगी। ये लॉजिकल रीजनिंग का एक छोटा सा हिस्सा है जो हम लोग आज कर रहे हैं। आइए चलिए, लिखा है छठवें में, क्या अंग्रेजी को उच्च शिक्षा हेतु एक माध्यम के लिए अपनाया जाना चाहिए? है ना। क्या अंग्रेजी को उच्च शिक्षा हेतु एक माध्यम के लिए अपनाया जाना चाहिए? हां, ब्रिटेन तथा अमेरिका में। अब बताओ दुर्बल हो गया कि नहीं? क्यों? किसी देश से तुलना हो गई। दूसरा, हां, क्योंकि अंग्रेजी आज पूरे विश्व में बोली जाती है, सकारात्मक है, पूरे विश्व की भाषा है अंग्रेजी, और पूरे विश्व में तो हम लोग भी आते हैं, यह किसी से तुलना नहीं है। क्योंकि अंग्रेजी आज पूरे विश्व में बोली जाती है, इसीलिए क्या हो गया बताइए? प्रबल हो गया। यहां पर किसी से तुलना नहीं है, बल्कि समाज को सकारात्मक दिशा में ले जा रहा है कि आप अंग्रेजी को सीखिए। क्लियर है? आइए, तो दूसरा वाला क्या है? प्रबल है, और पहला वाला क्या है? दुर्बल है। आइए, क्या भारत को अपना प्रक्षेपास्त्र कार्यक्रम बंद कर देना चाहिए? अरे भाई, हम ऐसा क्यों करेंगे? हमें तो और परमाणु संपन्न होना चाहिए, समय के अनुकूल हमें अपनी चीजों को बदलना चाहिए, अच्छा करना चाहिए। ऐसी समस्या कहां आ गई? क्या भारत को अपना प्रक्षेपास्त्र कार्यक्रम बंद करना चाहिए? हां, अमेरिका यही चाहता है। फिर देश का नाम आ गया। अरे कौन क्या चाहता है ये हमारे देश की नीतियों को तय नहीं करेगा, ये दुर्बल हो गया। दूसरा, इसने कहा नहीं, इसने इस चीज को अपोज किया, इसने कहा नहीं, हमें अपना कार्यक्रम बंद नहीं करना चाहिए क्योंकि राष्ट्र की सुरक्षा तैयारियां समयानुकूल तथा आधुनिक होनी चाहिए। इसीलिए हम लगातार अलग-अलग जगह से जो हथियार संपन्न देश हैं, जो अच्छे हथियार देखते देते हैं, हम अपने हथियारों की सीमा को बढ़ा रहे हैं और हम अपने सेना को मजबूत कर रहे हैं, क्योंकि बदलती हुई परिस्थितियों में आपकी जो तैयारियां होनी चाहिए वो कैसी होनी चाहिए? समयानुकूल होनी चाहिए और आधुनिक होनी चाहिए। तो दूसरा तो बिल्कुल प्रबल है, सकारात्मक है, लेकिन पहला वाला क्या है बताओ? दुर्बल है। क्लियर है? आइए, अब तक तो समझ में आ गया होगा क्यों पहला दुर्बल हो गया, क्योंकि अमेरिका लिख दिया और किसी देश से तुलना क्या होता है, दुर्बल तर्क का उदाहरण होता है। क्या प्राथमिक स्कूलों में दोपहर के भोजन, ये पीसीएस में पूछा गया क्वेश्चन, ध्यान दीजिएगा, क्या प्राथमिक स्कूलों में दोपहर के भोजन की व्यवस्था उचित है? मैंने क्या कहा था? स्वास्थ्य, हेल्थ और पर्यावरण से जुड़े हुए जो वाक्य होते हैं, तर्क होते हैं, वो हमेशा क्या होते हैं? प्रबल होते हैं। भारत सरकार की नीतियों को हम कभी अपोज नहीं कर सकते, हम अपनी संवैधानिक व्यवस्थाओं को कभी भी अपोज नहीं कर सकते, ध्यान दीजिएगा, है ना। अब ये देखिए, क्या प्राथमिक स्कूलों में दोपहर के भोजन, इसको हम कहते हैं MDM, mid day meal. Mid day meal जो है ये सरकारी योजना है, हम किसी भी कीमत पर इस सरकारी योजना को अपोज नहीं कर सकते। अगर हमने अपोज कर दिया तो इसका मतलब हमारा तर्क गलत है, या जिस तर्क में इसको अपोज किया गया होगा वो दुर्बल है, है ना। तो इसने कहा उचित है, हाँ, इससे गरीब वर्ग के बच्चों में पढ़ने के लिए उत्साह जागृत होगा तथा उनका स्वास्थ्य स्तर सुधरेगा, प्रबल है, क्योंकि स्वास्थ्य से जुड़ी हुई बात है और सकारात्मक दिशा में है और प्रेरित कर रहे हैं और सरकारी नीति है। दूसरा नहीं, जैसे ही इसने सरकारी नीति को अपोज किया ये दुर्बल हो गया, क्योंकि सरकारी नीति और संवैधानिक प्रावधानों को कभी भी अपोज नहीं किया जा सकता, ध्यान रखिए। इसलिए कहा नहीं, भ्रष्टाचार के कारण इसका पूर्ण उपयोग नहीं हो सकेगा। अरे भाई, तो भ्रष्टाचार को खत्म करने की जरूरत है मेरे प्यारे बेटे बच्चे, भ्रष्टाचार को खत्म करने की जरूरत है, लेकिन भ्रष्टाचार के चक्कर में हम मिड डे मील को खत्म नहीं कर देंगे। तो पहला वाला बताइए क्या है, प्रबल है, और दूसरा वाला क्या हो गया बताइए, दुर्बल हो गया। अब पढ़ लीजिए इसके कॉन्सेप्ट को तो समझ में आ जाएगा। स्वास्थ्य एवं पर्यावरण से जुड़े कथन हमेशा क्या होते हैं, प्रबल होते हैं। हेल्थ और एनवायरमेंट को सबसे ज्यादा प्रायोरिटी दी जाती है। क्लियर है? आइए आगे बढ़ते हैं। आठवां है अपना, जादू, रहस्य, चमत्कार जैसे शब्दों तथा इस भावनाओं पर आधारित तर्क दुर्बल होते हैं। क्योंकि हम वास्तविक निर्णयन बेटा जब पढ़ रहे हैं तो वास्तविक निर्णयन में हमेशा याद रखिए, ना तो जादू हो सकता है, ना रहस्य हो सकता है और ना चमत्कार हो सकता है। जादू, रहस्य, चमत्कार, ये तीनों ही जो टर्म है ये काल्पनिक है। इसको हम लोग आगे निष्कर्ष में पढ़ेंगे। तो काल्पनिक तो यहाँ पे कुछ हो नहीं सकता क्योंकि स्टेटमेंट आर्गुमेंट ही वास्तविक निर्णय है। तो जादू, रहस्य, चमत्कार जैसे शब्दों और इस भावना पर आधारित जो तर्क होते हैं वो क्या होते हैं बताइए, दुर्बल होते हैं। क्लियर हुई बात? चलिए आगे आते हैं। फिर क्या लिखा है बताइए। प्रचलित भारतीय संवैधानिक एवं भारतीय कानूनी आधारों से विरोध रखने वाले तर्क दुर्बल होते हैं, मैं आपको समझा चुका हूं। हालांकि यहां पर देख लीजिए, क्या भारत में अर्थव्यवस्था को खुला बनाने के लिए बाद सभी श्रमिक यूनियनों पर रोक लगा देनी चाहिए? देखिए, श्रमिक यूनियनों पर रोक लगा देनी चाहिए। हमारे यहां संघ बनाने का अधिकार, शांतिपूर्ण जुलूस निकालने का अधिकार, शांतिपूर्ण अनशन करने का अधिकार और अपना जो है विरोध दर्ज कराने का, जो सांकेतिक विरोध दर्ज कराने का अधिकार ही हमारा फंडामेंटल राइट है। अब देखिए, जब हम लेवल ऑफ डिफिकल्टी को बढ़ाते हैं, हम बड़ी परीक्षाओं में आते हैं, तो ऐसी ही छोटी-छोटी हिडन इंफॉर्मेशन से हमें इनके आंसर्स निकालने होते हैं। श्रमिक यूनियनों पर रोक लगा देनी चाहिए, इसका मतलब ये स्टेटमेंट ही हमें गलत दिशा पर ले जा रहा है। क्लियर है? श्रमिक यूनियनों में यूनियनों पर रोक लगाने का मतलब है कि ये हमारे मूल अधिकार जो हमारे संविधान द्वारा हमें दिए गए हैं उनका क्या हो जाएगा, हनन हो जाएगा। क्योंकि श्रमिकों को भी अपनी यूनियन बनाने का हक है। जैसे मान लीजिए आप में से बहुत सारे लोग एक यूनियन बनाए कि भाई Ravi sir अच्छा नहीं पढ़ाते, रीजनिंग के टीचर को बदल देना चाहिए, तो पांच लोगों ने भी ये कहा, तो वो पांच लोग भी एक संघ है, वो एक छोटा संघ है। विद्यार्थियों का संघ हो सकता है, प्यारे बच्चों का संघ हो सकता है, RAILWAY RAILWAY की यूनियन हो सकती है, तो श्रमिकों की भी यूनियन हो सकती है। वो अपनी बात कहेंगे कि हमें 10 घंटे ही काम करना है, हमसे 18 घंटे 14 घंटे काम ना लिया जाए, हमारी भी संडे को छुट्टी होनी चाहिए। श्रमिक यूनियन उनका शोषण ना हो सके, अपनी आवाज बुलंद करेंगे एक साथ। तो हम ऐसी व्यवस्था को नहीं कर सकते। तो नहीं, पहले तो देखिए क्या कहता है, नहीं आर्थिक रूप से विकसित देशों में, जैसे ही ये विकसित देश, मतलब हमने क्या कहा था, दूसरे देशों का तुलना का अगर एक अक्षर भी आ जाए, विकसित देशों, विकासशील देशों, अमेरिका हो, जर्मनी हो, कोई भी अक्षर अगर ऐसा आ जाए तो तर्क क्या होता है बताइए, दुर्बल हो जाता है। तो ये हो गया। नहीं कोई लेवल हेडेड श्रमिक यूनियन कर्मचारियों अर्थव्यवस्था दोनों के लिए चमत्कार नहीं कर सकती। इससे पहले हम लोगों ने क्या पढ़ा था बताइए, चमत्कार, जादू, रहस्य जैसे शब्द, चमत्कार, जादू, रहस्य जैसे शब्द या इसकी भावना यदि किसी तर्क में आती है तो वो तर्क क्या होता है बताइए, दुर्बल होता है। इससे ठीक पहले हम लोगों ने इस चीज को पढ़ा है। उम्मीद है क्लियर हो रहा होगा।
क्लियर हुई बात? आइए, क्या सरकार को लॉटरी चलाने पर प्रतिबंध लगा देना चाहिए? अरे भैया, लॉटरी चलाना हमारे यहाँ ऑलरेडी प्रतिबंधित है। तो इन्होंने कहा नहीं, तो ये सरकारी नीति है और हमारे यहाँ लॉटरी प्रतिबंधित है। जैसे ही इन्होंने नहीं कहा, ये दुर्बल हो गया, वीक आर्गुमेंट हो गया। क्यों हो गया? क्योंकि सरकारी नीति है और उन्होंने अपोज किया है, इससे जो है लोगों की रोजी रोटी बंद हो जाएगी। हम लोगों की रोजी रोटी चलाने के लिए इलीगल कामों को अलाउ नहीं कर सकते। दूसरा है, हाँ, क्योंकि जुआ खिलवाना या खेलना कानूनन अपराध है और इसी धारणा पर क्या किया गया, हमारे यहां बंद किया गया है। तो दूसरा क्या है बताइए? प्रबल है। क्लियर हुई बात? दूसरा क्या है बताइए? प्रबल है। क्लियर हुई बात? चलिए, तो अब देखिए, आगे बढ़ने से पहले समझ लीजिए, भारत में विकास के दृष्टिकोण से यह जबरदस्त सवाल है और यह सवाल आपसे जो आपका एग्जाम होता है सीपीएफ का, असिस्टेंट कमांडेंट का, उसमें आपसे पूछा गया था, जो यूपीएससी कंडक्ट कराता है। उससे पहले मैं आपको एक बात बता दूं, समझ लीजिएगा यहां पर अच्छे से कि इंडिविजुअल रीजनिंग और मैथ का बैच जो है, अगर आपको केवल रीजनिंग पढ़नी है आप रीजनिंग पढ़ सकते हैं, मैथ पढ़नी है मैथ पढ़ सकते हैं, दोनों पढ़नी है दोनों पढ़ सकते हैं। ये व्हाट्सएप नंबर है जिस नंबर पर आपको भेजना है। 16 जुलाई तक बेटा आपके प्रवेश खुले हुए हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में जो नंबर चल रहे हैं उन पर भी फीस यहां पर संशोधित करके आधी से भी कम कर दी गई है संस्थान द्वारा आपके लिए, आपकी सुविधा के लिए। इस व्हाट्सएप नंबर पर एंट्री एमआर लिखकर भेजना है, हमारी टीम आपसे संपर्क करेगी। आइए जल्दी जुड़िए और 16 तारीख से हम बिल्कुल अपने नजरिए को बदलने की कोशिश करते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं एक बार इसमें। चलिए, भारत में विकास के दृष्टिकोण से समाजवाद के स्थान पर पूंजीवाद का सिद्धांत प्रयोग किया जाना चाहिए। जब हमने संविधान संशोधन करके समाजवाद लिया है और समाजवाद हमारा संवैधानिक प्रावधान है और हमारा समाजवाद कहता है उत्पादन के साधन और संसाधनों पर समाज के प्रत्येक व्यक्ति का समान वितरण। मैं आपको पढ़ा भी चुका हूं क्लास में या पढ़ाऊंगा कि समाजवाद क्या है। उत्पादन के साधन और संसाधनों का प्रत्येक व्यक्ति तक समान रूप से वितरण जो होता है वही क्या है, समाजवाद है। तो हम पूंजीवाद क्यों लाएं? तो पहली बात तो स्टेटमेंट ही गलत दिशा में जा रहा है और इस गलत दिशा को इसने सपोर्ट किया इसलिए दुर्बल हो गया। सोवियत रूस तुलना हो गई बेटा, और जैसी तुलना होगी क्या होगा, दुर्बल होगा। नहीं, इसने अपोज किया कि हम ऐसा नहीं कर सकते, भारतीय दृष्टिकोण के अनुसार समाजवाद उपयुक्त है। दूसरा वाला क्या है, प्रबल है, क्योंकि इसने अपोज करके संविधान का क्या दिया, साथ दिया। तो इस प्रकार से मैंने कोशिश की कि आपको एक कॉन्सेप्ट को ब्रीफ किया जाए। अगर आप इन दस ही चीजों को लेकर लिखते हैं, दस विषय वस्तु कंटेंट को लिखते हैं, तो आपके जितने भी एक एक तरीके के जो एग्जाम होते हैं उन एग्जाम्स में आसानी से आप इसको हल कर सकते हैं, आपको कोई भी दिक्कत नहीं है। आप लोगों ने बहुत डिमांड की थी इसका लॉजिकल रीजनिंग के एक टॉपिक को थोड़ा सा बताइए कैसे हल करते हैं। तो इसी प्रकार जब आपसे क्लास में मुलाकात होगी तो इसका एक और प्रारूप होता है जिसको हम लोग कहते हैं लैंग्वेज बेस्ड, जो आईएएस में पूछा जाता है, BANK पीओ में पूछा जाता है और बड़ी परीक्षाओं में आपकी पूछा जाता है। जैसे लोअर पीसीएस का मेंस होने वाला है, वहां पे इसके प्रश्न बनेंगे। तो उस तरीके के जब पढ़ना होता है तो उसको थोड़ा सा सापेक्षिक रिलेशन से पढ़ना होता है और लैंग्वेज के रिलेशंस को देख के हम उसको अलग करते हैं। तो आइए नजरिया बदलिए, इस बैच से जुड़िए। अब संदीप सर की क्लास होगी और आज आप मैथ की क्लास जरूर करिए, क्योंकि आज आप महसूस करेंगे कि वास्तव में गणित क्या होती है और कैसे गणित को पढ़ा जाता है। मेरी तरफ से आज इतना ही। आनंद शुभकामनाएं आप सभी लोगों को। लव यू ऑल. मैथ की क्लास को आप एंजॉय करिए। 16 तारीख से क्लासरूम में मुलाकात होगी।
इंडिविजुअल मैथ्स एंड रीजनिंग के इस Combo बैच में मैं संदीप Tiwari आपके साथ हूं। वीडियो के पहले सेशन में आपके साथ Ravi sir थे, जिन्होंने इस बैच की पूरी रूपरेखा के साथ साथ अपने विषय को भी प्रॉपरली समझाया। हम लोग यहाँ पर आज से मैथ की शुरुआत करने जा रहे हैं। हालांकि पिछली कुछ क्लासेस हुई हैं जिसमें हमने आपको डेमो क्लासेस में विषय की गंभीरता, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ साथ विषय को कहाँ से प्रारंभ किया जाएगा इसको बताया। कुछ क्लासेस में हमने कुछ कॉन्सेप्ट वाइज प्रश्नों को लेकर के सॉल्व करवाया, लेकिन जरूरत हमें शुरुआत से है, क्योंकि हमारे साथ ऐसे बहुत सारे छात्र हैं जिनके कमेंट हमें को मिलते हैं कि सर हमको प्रारंभ से स्टार्ट करना है, मतलब एकदम बेसिक से स्टार्ट करना है, हमको एकदम से कुछ नहीं आता है, हमें मैथ्स की एबीसीडी नहीं पता है। तो मैं आपको उन सभी छात्रों को पूरी तरह से आश्वस्त करता हूं अपनी तरफ से कि आपको अगर एबीसीडी नहीं पता है तब भी आपको कोई भी कोई भी प्रॉब्लम अपने मन में हावी होने की जरूरत नहीं है, होने देने की जरूरत है। आप अपने आप को श्योर करके रखिए कि हम मैथ्स सीखेंगे और कंपटीशन में बहुत अच्छा करेंगे। मैंने ऐसे बहुत सारे छात्रों को नोटिस किया है जो फर्स्ट डे बिल्कुल से अपने आप को होपलेस, लेकिन वो छात्रों ने भी बहुत अच्छा किया है और बहुत अच्छी तरह से चीज़ों को आकलन किया है और आज की डेट में बच्चे कंपटीटर के तौर पर, अच्छे स्कॉलर के तौर पर कंपटीशन में पार्टिसिपेट करते हैं, बहुत सारे सफल भी हो चुके हैं। हम आज जिस मैथ्स को शुरू करने जा रहे हैं वह मैथ्स यहाँ पर किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन की जनरल मैथ्स है, जिसके पहले एपिसोड में मैंने सारी जानकारी आपको दिया था कि किस प्रकार से मैथ के कितने खंड होते हैं, कैसे कैसे छात्रों को कवर करना है और किस प्रकार से हम इस पूरे क्लास को लेकर के आपके लिए तैयार रहेंगे, चलते रहेंगे। आज हम जब मैथ्स को, क्योंकि मैंने आज प्लान किया कि हम यहीं से आज शुरू करेंगे, हम अपनी बैच में भी यह टॉपिक हम कंटिन्यू करते हुए इसी को लेके जाएंगे, क्योंकि जब भी किसी भी विषय को पढ़ना होता है, चाहे वो मैथ हो या कोई भी विषय हो, तो उसके बैकग्राउंड को जानने की आवश्यकता होती है। हम बीच से अगर उठा दें किसी टॉपिक को, हो सकता है कुछ को समझ में आ जाए, लेकिन प्रॉब्लम ये होती है कि हम एकदम से बिगिनर्स की तरह जब बिहेव नहीं करेंगे तो हम चीज़ों को प्रॉपरली समझ नहीं पाएंगे। इसलिए आज मैंने एकदम से मैथ की एबीसीडी से स्टार्ट किया है और आपको अच्छी तरह से सारी बातें समझ में आएगी अगर आप इस पूरे वीडियो को प्रॉपरली देख पाते हैं तो।
मैं आपको बताता हूं कि जैसे कोई भी भाषा, आप मैथ को छोड़ करके किसी भी भाषा की बात करिए, किसी भी सब्जेक्ट की बात करिए, हर चीज का अपना एक फाउंडेशन होता है, अपना एक बेसिक लेवल होता है। जैसे आप अंग्रेजी पढ़ते हैं, हिंदी पढ़ते हैं, आप उसी तरह से मैथ को भी रिलेट करके चलिए। जैसे मैथ आपको हम लोग यहाँ पर हिंदी अंग्रेजी की तरह हम इसको भी एक भाषा ही मान लेते हैं। हालांकि मुझे अच्छी तरह से पता है कि हिंदी अंग्रेजी जनरल लैंग्वेज है और उस लैंग्वेज के अंतर्गत, उस लैंग्वेज की मदद से मैथ को पढ़ा जाता है या किसी भी भाषा को पढ़ा जाता है। बट फाउंडेशन तो हम ले ही सकते हैं कि अंग्रेजी जैसे हम पढ़ते हैं तो हमको पता है कि अल्फाबेट ए से जेड को कंबाइन करके मिला करके अंग्रेजी भाषा का पूरा निर्माण किया गया है। मतलब कहीं किसी एक सिस्टम ने ए टू जेड डेवलप किया, ए टू जेड की मदद से वर्ड्स बनाए, शब्द बनाए, शब्दों को शब्दों से मिला करके सेंटेंस बनाए, शब्दों को शब्दों से मिला करके सेंटेंस ग्रामर की भी हेल्प ली और सेंटेंस का प्रयोग करके हम लोगों ने यहाँ पर आपस में बोलचाल की भाषा रखी, बोलचाल का प्रयोग किया और उसकी मदद से हमने कई विषयों को पढ़ा। आप हिस्ट्री, ज्योग्राफी, साइंस, तमाम सारी विषयों को अंग्रेजी में पढ़ते हैं। उसी प्रकार से हिंदी का प्रयोग है। वर्णमाला आप इसका से लेकर के ज्ञा तक और स्वर का, स्वर व्यंजन का यूज करके पूरी तरह से हिंदी के शब्दों का डेवलपमेंट करते हैं। शब्दों को शब्दों से मिला करके आप वाक्य बनाते हैं, वाक्यों का प्रयोग करके आपस में बोलचाल की भाषा में लाते हैं। उसी प्रकार से मैथ है। मैथ को सबसे पहले जब शुरू किया गया तो एक साइंटिस्ट थे, मैं आपको बता दूं, उनका नाम था एलन ट्यूरिंग। मैं आपको उनकी बात जानकारी थोड़ा सा देता हूं। इनका नाम था एलन ट्यूरिंग। आप इनके बारे में गूगल कर सकते हैं। इन्होंने जो है पहले एक शब्द दिया, मतलब ये सदी के सबसे बड़े जो है साइंटिस्ट थे, नोबेल अवार्डी थे। इन्होंने कहा कि दुनिया की कोई भी अगर प्रॉब्लम, मैंने आपको थोड़ा सा फाउंडेशन बनाने की कोशिश करी है कि वास्तविकता में मैथ का प्रयोग होता कहाँ पे है। तो आपको मैं जनरली बता दूं कि दुनिया की किसी भी समस्या को हल करने के लिए मैथ का प्रयोग किया जाता है। आप हर एक प्रॉपर, हर एक, हर एक प्रॉब्लम को एक सिस्टमेटिक सिस्टम के अंतर्गत लाते हैं, मतलब एक समीकरण के अंतर्गत लाते हैं और उस समीकरण को हल करके अपनी प्रॉब्लम को हल कर लेते हैं। एलन ट्यूरिंग ने अपनी किताब में सबसे पहली लाइन लिखी कि दुनिया की कोई भी समस्या हो, all the problem in the universe, उन्होंने संसार की बात नहीं करी, किसी देश की बात नहीं करी, उन्होंने यूनिवर्स की बात करी कि कोई भी समस्या हो अगर उसके ऊपर कंप्यूटेशन हो सकता है, मतलब कैलकुलेशन हो सकता है, तो उस प्रॉब्लम को हम मैथ्स से अपनी इनकी इन्होंने एक मशीन दिया था, उस मशीन की मदद से हल कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। हालांकि उनकी मशीन कोई फिजिकल डिवाइस नहीं थी, उनकी मशीन एक एल्गोरिदम थी, मतलब एक रूल थी जो कि मैथ्स में अप्लाई की जाती है। तो हमने कहा कि जैसे इन्होंने कहा कि दुनिया की कोई समस्या अगर वो कंप्यूटेशन पर बेस्ड हो, कैलकुलेशन पर बेस्ड हो, तो उसको उनकी मशीन से सॉल्व किया जा सकता है। वैसे मैं कह रहा हूँ दुनिया की कोई भी समस्या है तो उस समस्या के ऊपर कैलकुलेशन जरूर परफॉर्म होता है, चाहे जिस प्रॉब्लम की आप बात कर लीजिए। खाना बनाना, कपड़ा धुलना, एवरीथिंग आप अगर इन्वॉल्व करेंगे तो सब कुछ कैलकुलेशन पर बेस्ड होता है। अब इस कैलकुलेशन के लिए हमें रिक्वायरमेंट किसकी होती है? इस कैलकुलेशन के लिए हमें रिक्वायरमेंट होती है नंबर की। आपको अच्छी तरह से पता है कि कोई कैलकुलेशन है तो नंबर प्लस ऑपरेटर। आप कोई भी कैलकुलेशन करेंगे तो आपको दो चीजों की आवश्यकता होगी, एक तो नंबर की, दूसरा ऑपरेटर की।
तो जैसे हम अंग्रेजी पढ़ने के लिए अल्फाबेट का यूज करते हैं, वैसे मैथ्स पढ़ने के लिए हमें नंबर और ऑपरेटर की रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि मैथ्स की रिक्वायर ऑब्जेक्टिव जो है वो प्रॉब्लम को सॉल्व करना है, और प्रॉब्लम को तब सॉल्व कर सकते हैं जब उसको एक समीकरण में हम फ्रेम कर पाए। और समीकरण में फ्रेम करने के लिए हमें दो चीजों की बेसिक आवश्यकता पड़ेगी, नंबर्स की और ऑपरेटर की। ऑपरेटर को तो हम उसके साथ ही सीख लेंगे, बट नंबर को सीखने के लिए हमें एक प्रॉपरली सिस्टम को ही पढ़ना पड़ता है। जैसे आप ऐसे समझ लीजिए कि आप साइंस पढ़ते हैं तो साइंस में जैसे किसी ने कहा कि एक मीटर क्या होता है, हम कहेंगे सर एक मीटर एक लेंथ है, एक मेजरमेंट है जो कि कुछ डिस्टेंस की होती है, कुछ उसकी लेंथ होती है। लेकिन सही सही एक मीटर की डेफिनेशन बताई गई कि पेरिस के नियर सेब्रे में एक इंटरनेशनल मेजरमेंट ब्यूरो है, जहां पर एक प्लैटिनम इराडिनम की धातु रखी गई है, जिसमें सत्तर परसेंट प्लैटिनम है, तीस परसेंट इराडिनम है। उस लेंथ को जो मार्क वहां पर बनाया गया, जो जीरो डिग्री टेम्परेचर पर रखा गया, जिससे कोई चेंजेस ना उसके अंदर आने पाए, तो उसी को हम एक मीटर कहते हैं। वैसे वहां पर एक बॉट रखा गया जिसको एक किलोग्राम कहते हैं। तो कहीं ना कहीं एक सिस्टम पीछे इन्वॉल्व होता है। पीरियोडिक टेबल बनी है तो उसके पीछे कहीं ना कहीं एक सिस्टम अप्लाइड है। उसी प्रकार से मैथ के नंबर को भी समझने के लिए एक सिस्टम अप्लाइड है, जिस सिस्टम को हम नंबर सिस्टम कहते हैं, जिस सिस्टम को हम नंबर सिस्टम कहते हैं। और पहली क्लास में भी मैंने आपको इस सिस्टम के बारे में प्रॉपर जानकारी दी कि नंबर सिस्टम संख्या प्रणाली हमारी मैथ्स में किस तरह से इंपॉर्टेंट है और इसके कितने खंड यहाँ पर टोटल बने हुए हैं। हालांकि जब मैं नंबर सिस्टम को एक्सप्लेन करूंगा तो मैं नंबर की उपयोगिता से लेकर के एक्सप्लेन करूंगा, नंबर्स के बारे में लेकर एक्सप्लेन करूंगा। जैसे मैंने कहा कि अगर अंग्रेजी हमें पढ़नी है तो हमें ए से लेकर जेड तक के लेटर्स के बारे में जानकारी होनी चाहिए, यह बात आपको अच्छी तरह से पता है। उसी प्रकार से मैथ अगर आपको पता होना चाहिए, मैथ के बारे में जानकारी हो, तो आपको कुछ डिजिट, कुछ सिंबल या कुछ अलग-अलग प्रकार के अप्रोच क्लियर होनी चाहिए। मैं आपको संख्या प्रणालियों की बात करूं तो मेरे सामने कई सारी प्रणालियां यहाँ पर अप्लाइड होती हैं जो कि आजकल हमारे प्रचलन में हैं। जैसे डेसिमल नंबर सिस्टम, दशमलविक संख्या प्रणाली जिसको हम लोग कहते हैं हिंदी में, मैं बाकी आगे चलकर एक्सप्लेन करता हूं। जिसका यही सही तरह से पूछा जाए तो जो चार प्रणाली मैंने मेंशन करा है, जिसमें मैंने सबसे पहले डेसिमल नंबर सिस्टम का यूज लिखा है, और यही डेसिमल नंबर सिस्टम पूरे वर्ल्ड वाइड यूज किया जाता है मैथ की प्रॉब्लम को हल करने के लिए, ह्यूमन के थ्रू, आदमी के थ्रू। जबकि binary number system, binary number system आपको अच्छी तरह से आप वेल नोन, वेल अवेयर होंगे कि आजकल कंप्यूटर्स में, मोबाइल में जो टेक्नोलॉजी यूज की जाती है उसके अंदर जो कोडिंग की जाती है वह इस नंबर सिस्टम के यू के थ्रू की जाती है, जिसको हम लोग द्विआधारी संख्या प्रणाली कहते हैं। मैं इसके बारे में भी आपको बताता हूँ। ऑक्टल नंबर सिस्टम, इसको भी हम लोग कंप्यूटर्स के कुछ एडवांस वर्जन में यूज करते हैं, जो कि आपकी आठ सिंबल का यूज करके यहाँ पर चीज़ों को डेवलप किया जाता है। इसी तरह से लास्ट हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम, जैसे बड़े लेवल के सुपर कंप्यूटर्स जो कि सैटेलाइट लॉन्चिंग के लिए, वेदर फॉरकास्टिंग के लिए, मौसम की जानकारी के लिए, मतलब बड़े लेवल के कंप्यूटर्स पर हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम का यूज किया जाता है। जब हम लोग बाइनरी अपने नंबर सिस्टम की बात करें जिसको हम डेसिमल कहते हैं, मैं आपको बता दूं हम लोग के नंबर सिस्टम में जीरो से लेकर के नौ तक, जीरो टू नाइन, कुल मिला के दस सिंबल का प्रयोग किया जाता है। अब क्योंकि दस सिंबल का प्रयोग किया जाता है इसलिए अपने जो नंबर सिस्टम का आधार होता है, बेस होता है, वो टेन होता है।
हमारे नंबर सिस्टम का जो बेस होगा वह दस होगा। आप देखते होंगे कि हमारी काउंटिंग कैसे की जाती है, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार। मैं आगे एक्सप्लेन कर रहा हूँ इस चीज़ को, बस थोड़ा थोड़ा इंट्रोडक्शन यहाँ पर सीख लीजिए। बाइनरी नंबर सिस्टम में कुल मिला के दो सिंबल का प्रयोग किया जाता है, जीरो और वन, इसलिए इसका जो आधार होता है वो दो होता है। जबकि ऑक्टल की बात अगर किया जाए तो जीरो, वन से लेकर के सेवन, मतलब कुल मिला के आठ सिंबल का प्रयोग किया जाता है। जबकि हेक्साडेसिमल की बात करें तो जीरो टू नाइन मतलब दस और A to F, A to F मतलब यहाँ पर कुल मिला के सोलह सिंबल का प्रयोग किया जाता है, इसलिए इसका आधार सोलह हो जाता है, सिक्सटीन हो जाता है। अब आप समझिए, मैंने कहा डेसिमल का आधार आपका दस होता है क्योंकि कुल दस सिंबल यूज किए जाते हैं। बाइनरी का आधार दो होता है, ऑक्टल का आधार एट होता है, हेक्साडेसिमल का आधार आपका सोलह होता है। आपके यहाँ जैसे आप जानते हैं कि किसी भी मनी को किसी भी रूप में कन्वर्ट किया जा सकता है, रुपए को डॉलर में, डॉलर को फ्रेंच में, इस तरह से अलग अलग रुपीस में कन्वर्ट किया जा सकता है, यूरो में अलग अलग तरह से कन्वर्ट कर सकते हैं। वैसे किसी भी नंबर सिस्टम को किसी भी नंबर सिस्टम में आपस में कन्वर्ट किया जा सकता है और आजकल यह परीक्षा का ट्रेंड्स बन चुका है। हमारी परीक्षाओं में डेसिमल नंबर सिस्टम का कोई एक नंबर दिया रहेगा, उसका बाइनरी कन्वर्जन आपसे एग्जाम में पूछ लेगा। किसी भी लेवल की परीक्षा की मैं बात कर रहा हूँ, कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन की बात कर रहा हूँ, बाइनरी में दिया है, हेक्साडेसिमल का कन्वर्जन पूछ लिया, या इस प्रकार से कोई भी नंबर सिस्टम एक दूसरे के कन्वर्जन का एक, एक आज के यहाँ आजकल ट्रेंड्स बन चुका है, आजकल की परीक्षाओं में पूछे जाने लगा है, जो हम आपके सिलेबस में कंटिन्यू रखेंगे और इस तरह के कन्वर्जेंस को भी आपके पाठ्यक्रम में हम एक हिस्सा मानकर चल रहे हैं, उन चीज़ों को समझाएंगे। लेकिन आज की जो ऑब्जेक्टिव हमारी है वो बेसिक की है, शुरुआत की है। तो शुरुआत हम जिसकी कर रहे हैं, जिस प्रणाली की कर रहे हैं, वह नंबर को सपोर्ट करने जा रही है और हमारी मैथमेटिक्स को फाउंड करती है, मैथमेटिक्स के ऊपर बेस्ड होती है। इसलिए हम लोग अपने इस नंबर को समझने के लिए जिस प्रणाली का प्रयोग करेंगे, कर रहे हैं पूरे जीवन में हम लोग लगातार करते आ रहे हैं, उस प्रणाली के बारे में हम लोग अब अध्ययन करने जा रहे हैं, जिस प्रणाली का नाम है डेसिमल नंबर सिस्टम, दशमलविक संख्या प्रणाली। हमने बताया कि जो बाकी प्रणालियां थी, जो तीन थी, वो बेसिकली टेक्नोलॉजी में यूज की जाती है, लेकिन हमारी जो मुख्य प्रणाली है, जिसको हम डेसिमल नंबर सिस्टम कहते हैं, जिसको हम दशमलविक संख्या प्रणाली कहते हैं, वह प्रणाली मुख्यतः पूरी दुनिया में हर व्यक्ति प्रयोग में लाता है। हर व्यक्ति मैथमेटिक्स को अप्लाई करने के दौरान हम लोग सभी लोग इसी प्रणाली का अध्ययन करते हैं। इस प्रणाली के अंतर्गत कुल मिला के दस सिंबल, मतलब दस प्रतीकों का प्रयोग किया जाता है। जैसे मैंने कहा अंग्रेजी में ए से लेकर जेड तक, हिंदी में का से लेकर ज्ञा तक। उसी प्रकार से अगर हम गणित की बात करें तो हम लोग जीरो से लेकर के नाइन तक, zero one two three four five six seven eight और नाइन, मतलब पूरी मैथमेटिक्स में इनके अलावा कोई भी डिजिट या सिंबल का प्रयोग नहीं किया जाता है नंबर्स के तौर पर। आप देख सकते हैं कोई भी नंबर आपका बनेगा तो इनकी ही मदद से बनेगा। आगे देखिए दस, नौ के बाद दस आएगा, फिर ग्यारह, फिर बारह, दो डिजिट की सारी संख्याएं, तीन डिजिट की सारी संख्याएं, चार डिजिट की, मतलब कॉम्बिनेशन बढ़ता जाएगा, सिंबल इनके अलावा और कुछ नहीं आएगा।
क्योंकि ये 10 सिंबल प्रयोग में लाए जाते हैं, इसलिए हमारी इस प्रणाली के अंतर्गत आने वाली किसी भी संख्या का आधार हमेशा 10 होता है। अब आधार 10 को हम कैसे रिकॉग्नाइज कर पाए, कैसे पहचान कर पाए, मैं आपको बताता हूं। कोई भी संख्या आप लिख डालिए 9853, आपने मान लीजिए इस संख्या को लिख दिया। लिखना अलग होता है, पढ़ना अलग होता है। लिखने के दौरान आप इधर से जाते हैं, जब पढ़ना शुरू करते हैं, काउंटिंग करते हैं तो इधर से करते हैं। कहते हैं यह इकाई है, यह आपका दहाई है, यह आपका सैकड़ा है, यह आपका हजार है, इसी प्रकार से करते हैं। इकाई को एक कहते हैं, दहाई को दस कहते हैं, सैकड़े को सौ कहते हैं, हजार को एक हजार, इसी प्रकार से दस हजार, एक लाख कंटिन्यू होता चला जाता है। इस एक को आप दस की पावर जीरो कह सकते हैं, इसको दस की पावर एक कह सकते हैं, इसको दस की पावर दो कह सकते हैं, दस की पावर तीन कह सकते हैं। कहने का अर्थ ये होता है कि सबका जो बेस होता है, हर एक डिजिट का जो नंबर बनाने के दौरान यूज किया जाता है, उस सारे बेस को हम लोग दस की मदद से अप्लाई करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि आधार ही दस होता है। हमारी संख्याओं का आधार क्या होता है? दस होता है। दस क्यों होता है? क्योंकि हम दस ही सिंबल प्रयोग में लाते हैं। इस तरह से हमसे किसी ने पूछा कि अंग्रेजी का आधार क्या होता है, हम कहेंगे छब्बीस होता है, क्योंकि छब्बीस की मदद से हम लोग यहाँ पर पूरी इंग्लिश का डेवलपमेंट करते हैं, पूरी अंग्रेजी का विकास करते हैं। उसी प्रकार से बाइनरी नंबर सिस्टम का आधार क्या होगा? आप कहोगे सर दो होता है। ऑक्टल का क्या हुआ? आठ होता है। हेक्साडेसिमल का क्या हुआ? सोलह होता है। जितनी चीजों की मदद से चीजों को बनाया जाता है, डेवलप किया जाता है, वही उसका आधार होता है। तो आधार हमारा दस था और उसको कैसे अप्लाई किया गया मैंने आपको बताया। मैंने कहा कि दस सिंबल प्रयोग में लाए गए, आधार दस होता है, क्यों होता है, कैसे होता है, आपने सीखा। इसके साथ साथ कोई भी नंबर इस प्रणाली के अंतर्गत अगर लिखा जाता है तो उसके दो भाग होते हैं। एक उसका इंटीजर भाग होगा जिसको पूर्णांक भाग कहते हैं, और दूसरा उसका फ्रैक्शनल पार्ट होगा जिसको भिन्न भाग कहते हैं। इंटीजर पार्ट और फ्रैक्शनल पार्ट को कैसे हम रिकॉग्नाइज कर पाए? जैसे हमने कोई सिंपली एक संख्या लिख दी सौ, अब सौ लिख दिया तो सौ सही तरह से रीडिंग नहीं मानी जाती है। आप जैसे पासबुक की अपनी एंट्री उठा के देखिए तो आपको सौ के बाद जैसे अगर कोई भी बैलेंस लिखा रहेगा, पॉइंट करके जीरो जीरो ऐसे कुछ लिखा रहेगा या तो कोई डिजिट होगी वहां पर। सही प्रेजेंटेशन यही है। आम भाषा में चीजें आसान करने के लिए ऐसे ही लिख करके दिखा दिया जाता है, जैसे सौ रुपए की नोट पे भी सौ ही लिखा रहता है, दशमलव जीरो जीरो नहीं लिखा होता है। साथ साथ इसका साइंटिफिक रिप्रेजेंटेशन भी होता है। बट हमारी आम भाषा में हम सब बहुत सारे लोग पढ़े लिखे होते हैं, बहुत सारे लोग नहीं पढ़े लिखे होते हैं, सब लोग प्रॉपरली चीज़ों को समझ पाए इसलिए सामान्य तौर पर लिखकर दिखाया जाता है। लेकिन सही जानकारी ये है कि जब भी किसी संख्या को लिखा जाता है तो वह संख्या दो रूपों में बटी होती, दो भागों में बटी होती है। दशमलव के पहले का भाग, दशमलव के बाद का भाग। दशमलव के पहले भाग को पूर्णांक कहते हैं दशमलव के बाद के भाग को भिन्न कहते हैं। अब मान लीजिए यहाँ पर इस संख्या 100 की बात करें तो यह प्योरली इंटीजर है, पूर्णतः पूर्णांक है। अगर इसी तरह से कोई और लिखा होता 0.125 तो यह प्योरली फ्रैक्शनल होता, पूर्णतः भिन्न होता, दोनों को मर्ज कर देते तो एक कंप्लीट नंबर फ्रेम होता, कंप्लीट नंबर बन जाता। लेकिन एक बात मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, दशमलव के बाद चाहे जितना बड़ा डिजिट लिखा जाएगा उस डिजिट का मान एक से छोटा होगा। Always this fraction be must be less than one, एक से छोटा रहेगा, एक के बराबर या एक के बड़ा नहीं हो पाएगा। एक जैसे ही होगा तुरंत 100 की बजाय 101 हो जाएगा। इसलिए दिमाग में रखिएगा कि डेसिमल आफ्टर जितनी भी चीजें होती है सब एक से छोटी होती हैं। अब मैं आगे बढ़ता हूं, इसके मुख्य पड़ाव पर मैं आता हूं, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे इन सभी संख्याओं का क्लासिफिकेशन, जिसको हम वर्गीकरण कहते हैं। यहां से प्रश्न उठते हैं, प्रश्न बनते हैं और सही प्रकार से चीजें आपको समझ में भी आती हैं। हम इस प्रणाली के अंतर्गत जितनी भी संख्याएं पढ़ते हैं उन सभी संख्याओं का नाम आप कॉम्प्लेक्स नंबर रख सकते हैं। मतलब आप सभी संख्याओं को कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ते हैं, समझते हैं। देखिए, जब भी हम नंबर सिस्टम की कैटेगरी सीखते हैं किसी किताब से, किसी क्लास से, तो हमको हर टॉपिक समझ में तो आ जाता है, लेकिन इसका सही जो व्यवस्था है, सही अरेंजमेंट जानने की भी बड़ी आवश्यकता होती है। इस पूरे लेक्चर के माध्यम से आप कॉन्सेप्ट भी सीखोगे, साथ-साथ पूरे सही व्यवस्था को भी सीख पाओगे कि सही वर्गीकरण क्या है, सही अप्रोच क्या है, कौन चीज की ओरिजिन कहाँ से है और उसके कितने पार्ट है। ये सारी बातें मैं एक-एक करके समझाने जा रहा हूं, समझते जाइएगा। मैंने कहा कुछ भी संख्या आपको दे दिया किसी ने, जो भी हमारी इस प्रणाली के अंतर्गत आती है, मतलब दशमलविक संख्या प्रणाली के अंतर्गत आती है, हर संख्या को आप कॉम्प्लेक्स नंबर या सम्मिश्र संख्या कहते हैं। हालांकि जिन्होंने टेंथ पढ़ा है और ट्वेल्थ में मैथ नहीं पढ़ा है, हो सकता है उनको सम्मिश्र संख्या पहली बार नया नया लग रहा हो, लेकिन आप इतना समझ लीजिएगा कि हर एक संख्या सम्मिश्र संख्या है, कॉम्प्लेक्स नंबर है, जो भी आप प्रयोग में लाते हैं, जिसके दो रूप होते हैं, एक पहला रियल नंबर, दूसरा इमेजिनरी नंबर, या सिंपली लोग कह ही देते हैं कि real plus imaginary is called complex number. आप रियल नंबर और इमेजिनरी नंबर को मिला दीजिए तो आपको एक सम्मिश्र संख्या प्राप्त होती है। तो मैं तो ऐसे ही कह रहा हूं कि दुनिया की हर संख्या सम्मिश्र ही संख्या है। हाँ, उसमें किसी में रियल पार्ट अवेलेबल होगा, किसी में इमेजिनरी पार्ट अवेलेबल होगा, यह बातें समझने की आवश्यकता है। अब रियल का मतलब वास्तविक, इमेजिनरी मतलब आभासी या काल्पनिक आप कह सकते हैं। जैसे कि हम लाइफ की बात करें, हमारी जीवन भी दो रूपों में बटा होता है, आपको अच्छी तरह से पता है। जैसे कहते हैं एक रियल वर्ल्ड, जहां पे हम एग्जिस्ट करते हैं, जहां पे हम रहते हैं, जहां की चीजें हम ऑब्जर्व कर सकते हैं, देख सकते हैं, समझ सकते हैं, उसके बारे में डिस्कशन कर सकते हैं। आप पूरी धरती के किसी भाग को नोटिस कर सकते हैं, आप इवन बहुत सारे प्लैनेट्स पर भी हम पहुंच पाए, उनको नोटिस कर सकते हैं। लेकिन जैसे कोई कह दे स्वर्ग, मर के हम स्वर्ग चले जाते हैं, मर के हम नरक में चले जाते हैं, और तो हम क्या उनको जो है सही तरह से हम रियल पार्ट कंसिडर कर सकते हैं? नहीं, क्योंकि आज तक कोई स्वर्ग गया और स्वर्ग से लौट कर आकर के जानकारी हमको नहीं दिया कि स्वर्ग होता कैसा है। जब कोई लौट के आए उस चीज़ के बारे में सही तरह से जानकारी दे दे तो समझ जाएंगे वो रियल पार्ट है। इसलिए हम उसको इमेजिनरी पार्ट मानकर चल रहे हैं, उसको अभी अपनी दुनिया का पार्ट नहीं मान रहे, उसको हम काल्पनिक पार्ट मान रहे हैं। हम इस धरती के जितने भी और पार्ट है, जैसे अमेरिका है, ऑस्ट्रेलिया है, इवन मंगल ग्रह भी पहुंच चुके हैं, हम लोग चांद की भी बात करते हैं, तो हर चीज़ ऐसी जो भी हमारे पास है लाइफ में जिन तक हमारी टच है उसको हम रियल पार्ट में कंसिडर करेंगे। बट कोई क्या दे मर के स्वर्ग गए थे यार, वहां पे गए, ऐसा हुआ वैसा हुआ, इंद्र भगवान बैठे थे, इतने सारे लोग ऐसे थे, ये सारी व्यवस्था जो थी वो आपकी जो है इमेजिनरी पार्ट के अंतर्गत आती है, काल्पनिक संसार के अंतर्गत आती है। उसी प्रकार से यहाँ पर भी मैथ में दो चीजें डेवलप्ड हैं, एक आपकी रियल नंबर, दूसरी आपकी इमेजिनरी नंबर। रियल का मतलब वास्तविक मैथमेटिक्स आपकी रियल से ही होती है। वास्तविक मैथमेटिक्स जहां पे बेसिक कैलकुलेशन परफॉर्म करने की क्षमता आती है और रियल नंबर के अंतर्गत ही आती है, इमेजिनरी के अंदर नहीं आती है। अगर हम इतनी थोड़ी बहुत मैथमेटिक्स जानते हैं तो हम इमेजिनरी को थोड़ा आपको समझा दें सबसे पहले, फिर क्योंकि इसको तो बहुत बड़ा लॉन्ग डिस्क्राइब करना है इसलिए हम सबसे पहले इसको थोड़ा कवर करके तब आगे बढ़ते हैं। काल्पनिक की बात करें, काल्पनिक का अर्थ ही हो गया कि जैसे ऐसी संख्या जिसके ऊपर कैलकुलेशन ना परफॉर्म किया जा सके। जैसे मैं आपसे कह दूं भैया रूट चार, अब इतना कैलकुलेशन हम सब जानते हैं कि रूट चार क्या होता है, तो आप कह देते हैं सर प्लस माइनस टू होता है, क्योंकि आप जानते हैं कि अगर हम प्लस टू का वर्ग करेंगे तब भी रूट चार आएगा, माइनस टू का वर्ग करेंगे तब भी चार आएगा। मतलब किसी भी संख्या चाहे वो धनात्मक होती है चाहे वह ऋणात्मक, उसका वर्ग हमेशा धनात्मक होता है, बात आप जानते हैं। तो चार का वर्गमूल प्लस माइनस टू हो जाता है। अब आपसे हम पूछें कि माइनस रूट चार का मान क्या होगा, तो आप कहोगे सर अगर प्लस टू बताओगे तो वर्ग दो का वर्ग भी माइनस चार नहीं होता और माइनस टू का वर्ग भी प्लस चार होता है, माइनस नहीं होता है, इसलिए इसका कैलकुलेशन परफॉर्म नहीं किया जा सकता है नॉर्मली किसी डिजिट की मदद से। जब नहीं हो सकता है इस संख्या को हम इमेजिनरी नंबर कह सकते हैं। बाद में एक साइंटिस्ट आए जो कि बहुत बड़े मैथमेटिशियन थे, जिनका नाम था यूलर। यूलर ने एक वर्ड दिया आयोटा, एक वर्ड दिया आयोटा जिसको आई से रिप्रेजेंट किया गया। उन्होंने आई को बताया कि आई क्या है, एक इनिशियल सिंबल है जिसको हम अंडर रूट माइनस वन से इनिशिएट कर सकते हैं, शुरुआत कर सकते हैं, माइनस वन से इनिशिएट कर सकते हैं। इसका मतलब जब कभी आई स्क्वायर की रिक्वायरमेंट होगी तो इसका वर्ग माइनस वन हो जाएगा, आई की पावर थ्री की रिक्वायरमेंट होगी तो माइनस आई हो जाएगा, इसके इसके साथ गुणा, आई की पावर चार होगा तो माइनस वन का वर्ग प्लस वन हो जाएगा। अब आई की पावर अगर आप पाँच निकालेंगे तो यह हो जाएगा, छः निकालेंगे तो यह हो जाएगा, मतलब यह साइक्लिक होता है। इसी तरह से सात यह हो जाएगा, आठ यह हो जाएगा, ऐसे ही कंटिन्यू चार चार के बाद मतलब इन्हीं चार वैल्यूज में टर्मिनोलॉजी कंटिन्यू काम करती रहेगी। हमारे यहाँ प्रश्न पूछे जाने लगे हैं आजकल कॉम्प्लेक्स नंबर से, हमसे पूछे जाने लगा है कि आई की पावर 88 क्या होगा, आई की पावर 257 क्या होगा। इस तरह के प्रश्न आजकल आपकी परीक्षाओं के ट्रेंड्स बन चुके हैं जो कि हम लोग कवर करेंगे। ये बात समझने की जरूरत है। लेकिन जो अभी आवश्यकता है मैं वहां की बात अगर आपको करके दिखाऊं तो आप समझिएगा। इन्होंने कहा कि आई का मान अंडर रूट माइनस वन है, इसलिए जैसे भी हमारे सामने माइनस अंडर रूट चार आया तो हमने इसको दो पार्ट्स में ब्रेक कर दिया। हमने लिखा under root minus one into under root चार।
लिख सकते हैं ऐसा हमेशा किसी भी नंबर के कॉम्बिनेशन को बाद में हम इसको इंडिसेस में भी अच्छे से बताएंगे। इसका मान अभी अभी आपने बताया कि प्लस माइनस टू होता है और इसका मान आई होता है। तो आप इसको लिख सकते हैं इस पूरे मान को कि अंडर रूट सॉरी इस पूरे मान को लिख सकते हैं plus minus two into I. मतलब मैथ ऐसा विषय ही है कि हर चीज का सॉल्यूशन, हर चीज का कैलकुलेशन ऐसे तमाम सारे अलग-अलग अच्छे-अच्छे लेवल के वैज्ञानिक की मदद से किया जाने लगा। लेकिन सामान्य कैलकुलेशन संभव नहीं था, इसलिए इस नंबर को हम काल्पनिक संख्या की कैटेगरी में लाए। मैं जब अपनी आम बोलचाल की भाषा में इसको डिफाइन करने लगा तो मैंने कहा कोई भी संख्या ले लीजिए, संख्या कोई इमेजिनरी नहीं होती है, दिमाग में रखिए, लेकिन उस संख्या का नेगेटिव रिप्रेजेंटेशन, उस संख्या का नेगेटिव रूट निकालने की प्रक्रिया, मतलब हम ऐसे कह दें कि ऋणात्मक संख्याओं के वर्गमूल को ज्ञात करने की व्यवस्था, ऋणात्मक संख्याओं के वर्गमूल को ज्ञात करने की व्यवस्था संख्याओं को काल्पनिक संख्या बना देती है। मतलब काल्पनिक संख्या कोई होती नहीं है, काल्पनिक संख्या बन जाती है। ऋणात्मक संख्याओं के वर्गमूल को ज्ञात करने की प्रक्रिया संख्याओं को काल्पनिक संख्या बना देती है, यह डेफिनेशन है। मतलब आप संख्या की बात करिए, माइनस चार, माइनस चार वास्तविक संख्या है, प्लस चार वास्तविक संख्या है। रूट एक बेहतर सिंबल है जो कि मैथ्स की बड़ी से बड़ी समस्याओं को हल करता है, लेकिन हम जब इसके अंदर इस रूट को रख नंबर को रख दिए तो यह अब यह व्यवस्था जो बनकर आई वह कॉम्प्लेक्स हो गई, वह आपकी सॉरी कॉम्प्लेक्स क्या इमेजिनरी हो गई। इसलिए हम ऐसे कह सकते हैं कि इमेजिनरी नंबर कोई नंबर नहीं होता है, इमेजिनरी नंबर एक व्यवस्था होती है जो कि बन जाती है जब भी हम ऋणात्मक संख्याओं का वर्गमूल ज्ञात करने जाते हैं। यह सिस्टम है। अब आगे मैं बढ़ता हूं क्योंकि हमें इसके बारे में ज्यादा जानकारी रखनी है। तो वास्तविक संख्या क्या है, मैं उसकी बात करता हूं। मैंने कहा कि यही वास्तविकता में कैलकुलेशन का पार्ट होता है। हमारी पूरी मैथमेटिक्स में जो भी प्रश्न आपको दिए जाएंगे उन सभी प्रश्नों के जो नंबर यूज किए गए हैं, डिजिट यूज किए गए हैं, और जो भी उत्तर आएगा उसके भी जो डिजिट यूज किए गए हैं एक नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट किए जा सकते हैं। एक सरल रेखा होती है, नंबर लाइन होती है, जिस नंबर लाइन पर मौजूद जितनी भी संख्याएं होती हैं वह सभी वास्तविक संख्या की पार्ट होती हैं, वो सभी वास्तविक संख्या के पार्ट होती हैं। तो आप कह सकते हैं कि इस संख्या रेखा पर प्रदर्शित की जाने वाली सभी संख्याएं वास्तविक संख्या कहलाती हैं, जिनको हम कैपिटल आर से भी इंडिकेट कर सकते हैं। इसका एक सिंबल होता है कैपिटल आर। आप दुनिया की किसी भी संख्या को कंसीडर कर सकते हैं इस संख्या की मदद, इस संख्या रेखा पर। आप जिस संख्या को भी सोच पा रहे हैं, जिस संख्या को प्रदर्शित करना चाहते हैं, आप इस नंबर लाइन पर आके रिप्रेजेंट कर सकते हैं। यहाँ पर एक फैक्ट मैं आपको बता दूं, किसी एक संख्या से दूसरी संख्या तक जाने के लिए आपको अनंत संख्याओं को क्रॉस करना पड़ता है, क्योंकि जैसे डिवीजन की बात करिए, जीरो से एक के बीच अगर हमसे कोई पूछे कि how many digit can be exist या how many numbers can be exist, कितनी संख्याएं आ सकती हैं, तो हम कह रहे हैं कि पहले तो इसको दस पार्ट में ब्रेक कर दीजिए। ये देखिए चार पार्ट, फिर चार पार्ट, जैसे घड़ी की सुई आप देखिए या स्केल देखिए तो एक एक यूनिट से दूसरे यूनिट तक जाने के लिए जो डिवीजन होता है, दस का डिवीजन होता है। अब यह 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, 0.5 इसी तरह से हम लोग वन पर पहुंच गए। 0. पॉइंट जब 1.0 होगा तो वन पर पहुंच गए। फिर से आप इनको दो पार्ट्स में ऐसे दस पार्ट्स में ब्रेक कर सकते हैं। मतलब यह डिवीजन ऐसे इन्फिनाइट तक मूव करता रहेगा। आप कभी भी किसी एक वास्तविक संख्या से दूसरी वास्तविक संख्या में हमेशा अनंत वास्तविक संख्याएं प्राप्त कर सकते हैं। जीरो से लेकर के प्लस इन्फिनाइट, जीरो से लेकर के माइनस इन्फिनाइट तक की जो भी कॉम्बिनेशन हमारे सामने प्राप्त होता है वह सभी वास्तविक संख्या की कैटेगरी होती है। वास्तविक संख्या ही सारी संख्याओं का एक समूह है, एक संग्रह है। आप किसी भी संख्या को वास्तविक संख्या कह सकते हैं अगर उनको हम नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, बस रूट के अंदर नेगेटिव नहीं लिखे गए हैं तो सभी संख्याएं आपकी वास्तविक हैं। उस वास्तविक संख्या के दो रूप होते हैं हमारे हिसाब से, एक रैशनल नंबर, दूसरा इरेशनल नंबर। एक परिमेय संख्या, दूसरी अपरिमेय संख्या। परिमेय संख्या की जब डेफिनेशन दी जाती है तो कहा जाता है कि वह वास्तविक संख्याएं जिनको p बटा q के रूप में लिखा जा सके, जहां पर बताया जाता है कि जो q का मान हो जीरो के बराबर ना हो। मतलब किसी भी संख्या को अगर हम भिन्न रूप में लिख सकें, किसी भी संख्या को अगर हम भिन्न रूप में लिख सकें जहां पर हर का मान शून्य ना हो, बस चाहे वो धनात्मक चाहे वो ऋणात्मक चाहे जैसा हो, वह संख्या आपकी परिमेय होती है। जैसे हमसे हमने आपसे कहा कि बताएं दो के बारे में, तो आपने कहा सर दो बटा एक लिख सकते हैं, एक बटा दो है, माइनस फाइव है, माइनस टू बाई थ्री है, जीरो पॉइंट सेवन है, फाइव है मान लीजिए। अब आपसे मैंने पूछा कि यह परिमेय है कि नहीं, तो आप कह देंगे सर बिल्कुल है, किसको पाँच बटा दस लिख सकते हैं, मतलब एक बटा दो हो जाएगा। ऐसे हमने लिखा जीरो पॉइंट वन टू, तो आप इसको बारह बटा सौ कह सकते हैं। इसी तरह से तीन बटा इसको पच्चीस कह सकते हैं। मतलब यह भी एक प्रकार की जो है आपकी परिमेय संख्या ही है। मतलब कोई भी संख्या अगर भिन्न रूप में लिखी जा सके जिसमें अंश का मान चाहे जो हो बट हर का मान शून्य ना हो, तो वह संख्या आपकी परिमेय संख्या है। जैसे अगर मान लीजिए शून्य है तो वह भी एक परिमेय संख्या है, लेकिन अगर कोई कह दे कि दो बटा जीरो, तो यह परिमेय संख्या आपकी नहीं कहलाएगी। बाकी दुनिया की सभी संख्याएं परिमेय संख्या कहलाती हैं। एक सिंबल होता है पाई। पाई के दो मान होते हैं, एक तो बाईस बटा सात कभी कभी यूज किया जाता है, कभी कभी इसी का अप्रॉक्सीमेटेड मान आपका जो है तीन दशमलव एक चार यूज किया जाता है। हमको अगर कोई तीन दशमलव एक चार दे दे या बाईस बटा सात दे दे तो हम उसको परिमेय कह देते हैं। लेकिन पाई के और भी मान एग्जिस्ट किए जा सकते हैं। पाई के और मान जैसे पाई रेडियन में एक सौ अस्सी डिग्री होता है, तो उसके हिसाब से हम पाई को अपरिमेय कहते हैं, सिंबल को, प्रतीक को, लेकिन मान को हम लोग यहाँ पर परिमेय कहते हैं। इस बात को दिमाग में रखिएगा। तो हम किसी भी संख्या को जो वास्तविक संख्या होती है अगर उन्हें p बटा q के रूप में लिख सकते हैं तो वह सभी की सभी संख्याएं आपकी परिमेय होंगी, बाकी सारी की सारी संख्याएं आपकी अपरिमेय होंगी। अब अपरिमेय की तरफ थोड़ा बढ़कर आइएगा। हालांकि जैसे वहां पर हमने आपको इमेजिनरी बताया था, वही व्यवस्था यहाँ पर अपरिमेय के लिए भी लागू होती है। कैसे होती है ध्यान दीजिएगा। इसकी डेफिनेशन होती है कि वह संख्या, वह वास्तविक संख्या या संख्याओं का वह समूह जिसे ना तो पूर्णतः विभाजित किया जा सके, ना तो विभाजित कर सकें और ना ही संख्याएं वो आवर्ती हों। संख्याएं ना ही क्या हों, आवर्ती हों। अंग्रेजी में अगर आप पढ़ रहे हैं तो आप ऐसे कह सकते हैं द कॉम्बिनेशन या the the groups of the each possible real numbers which is neither terminating not repeating. मतलब ना तो उसे विभाजित किया जा सके ना ही वह संख्याएं आवर्ती हों, तभी वह संख्या आपकी अपरिमेय संख्या कहलाती है। मतलब ये दोनों शब्द जो हैं वो भाग को पर्याय हैं, भाग के ही रूप हैं, मतलब डिवीजन के ही पार्ट हैं। जैसे आपको मैं बता दूं कि ये संख्या रेखा मान लीजिए है, इस संख्या रेखा पर जितने भी विजिबल नंबर्स हैं जो दिख रही हैं उन सभी के नीचे अगर देखा जाए तो एक है। तो जब किसी भी संख्या के नीचे एक है तो उसका कोई डिवीजन तो होता नहीं है। एक के अलावा को जैसे आप ऐसे समझिए कोई एक प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी का एक ओनर है, मतलब एक वारिस है, तो उसकी कोई डिवीजन कोई फर्दर तो पॉसिबल नहीं है। लेकिन अगर उसके दो लड़के हैं, तीन लड़के हैं, तो उसका डिवीजन संभव है। इसीलिए जब किसी भिन्न के नीचे एक से बड़ी संख्या होगी तो उसका बंटवारा तो होना संभव है, मतलब होगा, श्योर होगा। आप ऐसे कह दीजिए कि अगर कोई भी हम डिवीजन परफॉर्म करेंगे, थोड़ा सा मैं यहाँ पर एक बात बता दूं आप लोग को, किसी भी डिवीजन की बात अगर आप करिए, क्योंकि हमसे जो बात किया उसने जो है इमेजिनरी उसकी इरेशनल नंबर की, उसने हमको भाग की तरफ थोड़ा मूव कराया, डिवीजन की तरफ थोड़ा सा मूव कराया। तो मैं आप उसने हमसे कहा डेफिनेशन में कि ना तो संख्या पूर्णतः विभाजित हो ना ही संख्या आवर्ती हो। तो विभाजित होना और आवर्ती होना दोनों की बात मैं करता हूं। देखिए भाग अगर होगा तो तीन प्रकार के रिजल्ट किसी भी भाग में आप प्राप्त कर सकते हैं। भाग में तीन के अलावा कोई भी भागफल नहीं आता, चाहे जो भी भाग आप दे रहे हैं। मान लीजिए किसी भाग में हमने भाग दिया तो हमें कुछ इस प्रकार का रिजल्ट मिला, जैसे हमने कहा पंद्रह को हम तीन से भाग दें। अब आपको पता है तीन पचे पंद्रह होगा, या भाग दिया गया। वैसे भी मैं एक चीज बता दूं कि दुनिया की किसी भी संख्या को किसी भी संख्या से भाग दिया जा सकता है। आप जैसे ऐसे कह सकते हैं कि एक साल में अगर बारह महीने होते हैं तो एक महीने में एक बटा बारह साल भी होते हैं। मतलब आप किसी भी संख्या को किसी संख्या से भाग दे सकते हैं। भाग देने के बाद जो रिजल्ट आया, जैसे देखिए यह कंप्लीटली टर्मिनेटिंग है, पूरी तरह से कट गया, तीन पचे पंद्रह। यही पंद्रह को अगर आप चार से भाग देते तो चार तीन दशमलव आपका आ जाता, तीन चौके चार तीन बारह होता, चार सत्ते अट्ठाईस, चार पंचे बीस। मतलब कंप्लीटली नहीं है, पार्शली टर्मिनेटिंग, मतलब पूर्णतः तो विभाजित नहीं है, लेकिन आंशिक रूप से या कह सकते हैं दशमलव के कुछ अंकों के बाद जरूर विभाजित है। तो यह भी टर्मिनेटिंग है और इसको भी टर्मिनेटिंग कह सकते हैं। लेकिन एक भाग ऐसा होता है जैसे दस बटा तीन टाइप का, अब आप इसको देते रहेंगे तीन दशमलव आपका तीन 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 ऐसे अनंत तक बढ़ता जाएगा। यह नाइदर या टर्मिनेटिंग नहीं है, not terminating. अच्छा, जो टर्मिनेटिंग नहीं होंगे वो हंड्रेड परसेंट रिपीटिंग होंगे। आप इसको तीन के ऊपर ऐसे बार लगा के रिप्रेजेंट कर सकते हैं, इसी को आवर्ती होना कहते हैं। तो भाग अगर होगा तो या तो संख्याएं कंप्लीटली टर्मिनेट होंगी या तो दशमलव के कुछ अंकों के बाद होंगी। अगर नहीं होंगी तो आपकी हंड्रेड परसेंट संख्याएं आवर्ती हो जाएंगी।
जबकि हमसे उसने कहा कि ना तो टर्मिनेटिंग हो ना ही आवर्ती हो। तो जब अगर मान लीजिए हम किसी भी इन प्रकार के भिन्नों की बात करेंगे तो तो बिल्कुल इरेशनल नहीं होंगे। या थोड़ा बहुत हुआ क्योंकि इसने जो है देखा कि यहाँ पर टर्मिनेट नहीं हुआ, लेकिन अगर देखा गया बाद में तो रिपीट तो हो गया ना। तो हम कह सकते हैं कि कोई भी भिन्न संख्या तो आपकी अपरिमेय संख्या नहीं हो सकती है, कोई भिन्न संख्या अपरिमेय नहीं हो सकती, क्योंकि भिन्न संख्याएं जो हमें भाग के रूप में होती हैं या तो पूर्णता कट जाएंगी या तो दशमलव के कुछ अंकों के बाद कटेंगी, अगर नहीं कटेंगी तो आवर्ती पक्का हो जाएंगे। अब जबकि इसने कहा ना कटे ना आवर्ती हो, तो ऐसा भाग में संभव नहीं है, लेकिन वर्गमूल में संभव है। ऐसी संख्याएं जो कि पूर्ण वर्ग ना हो, पूर्ण वर्ग मतलब जैसे एक, एक का वर्ग, चार दो का वर्ग, नौ तीन का वर्ग, सोलह चार का वर्ग, पच्चीस पांच का वर्ग, छत्तीस छह का वर्ग, उनचास सात का वर्ग, ऐसी संख्याएं जो पूर्ण वर्ग हैं, इनको छोड़ करके बाकी कोई भी संख्या ले लीजिए, जैसे दो ले लें, जैसे तीन ले लें, पांच ले लें, <clears throat> छह ले लें, इनमें से कोई भी संख्याएं आप ले लीजिए और उनका वर्गमूल ज्ञात कर दीजिए तो वह संख्याएं आपकी अपरिमेय होंगी। अब जब इसका मान निकालेंगे तो आपका 1.41 समथिंग करके ऐसे होता जाएगा, ना कटेगा ना ही आवर्ती होगा, मतलब कोई रिपीटिशन दशमलव के बाद नहीं होगा। तो इसको हम लोग अपरिमेय संख्या कह सकते हैं। बाकी संख्याएं आपकी जैसे अगर कोई और होता, जैसे कि एक होता, चार होता, नौ होता, तो उसको बीच में नहीं रख सकते हैं। तो आपने देखा कि वर्गमूल ने कैसे संख्याओं की कैटेगरी निर्धारित करी। एक बार उसने आकर के संख्याओं को सम्मिश्र संख्या से आपका इमेजिनरी संख्या बनाया, काल्पनिक बनाया, फिर उसने वास्तविक संख्या में आकर के संख्याओं का एक और रूप प्रोवाइड कर दिया, अपरिमेय संख्या हो गई। तो अपरिमेय संख्या की पहचान आप इस प्रकार से कर सकते हैं कि जो संख्याएं पूर्ण वर्ग नहीं है उनके वर्गमूल को ज्ञात करने की व्यवस्था संख्याओं को अपरिमेय संख्या बना देती है। बाकी ऐसे समझ लीजिए कि अपरिमेय कोई संख्या नहीं होती है। रूट टू अगर दो बाहर निकाल दीजिए तो, तो परिमेय होगी ना, तीन बाहर निकाल दीजिए परिमेय होगी, लेकिन रूट के अंदर गई तो अपरिमेय हो गई। यह बात समझ करके आपको चलना होगा। इस तरह से परिमेय और अपरिमेय की कैटेगरी को हम निर्धारित कर सकते हैं। अब जैसे ही परिमेय और अपरिमेय की कैटेगरी को निर्धारित किए तो हमें दिमाग में मेरे आया, यार मैंने एक चीज नोट, जो, एक चीज नोटिस किया कि सभी संख्याएं जो कॉम्प्लेक्स थी अधिकतर सब वास्तविक थी, कहाँ काल्पनिक थी? काल्पनिक तो, तो बन गई थी ना यहाँ पर। फिर हमने नोटिस किया कि जो वास्तविक भी थी तो अधिकतर तो सब परिमेय ही है, अपरिमेय तो बन गया जबरदस्ती में। अपरिमेय कोई निश्चित थोड़े पे तो एक, एक कैटेगरी के हिसाब से थोड़ी बनकर आया, संख्याएं थोड़ी बनकर आई, संख्याओं के अरेंजमेंट के हिसाब से अपरिमेय बनकर आया, बाकी अपरिमेय कहाँ था? तो हमने मान लिया कि अधिकतर संख्याएं आपकी जो है परिमेय ही है, जो कि आपके ग्रुप में दी गई हैं, उस नंबर लाइन पे दी गई हैं। वो जो नंबर लाइन पर मौजूद संख्याएं थी, हालांकि ऐसा लिख देना नहीं पॉसिबल है, नहीं सही है, लेकिन फिर भी मैं मान के चल रहा हूं कि ऐसे मैंने मान लीजिए लिख दिया है, सभी वास्तविक संख्याओं को हमने परिमेय मान करके, हालांकि ऐसा हम लिख रहे हैं तो गलत लिख रहे हैं, लेकिन हम मान ले रहे हैं चलो सभी वास्तविक लगभग परिमेय तो है ना।
सभी वास्तविक लगभग, क्योंकि ये मैथ है और यहाँ पर जो टॉपिक आप पढ़ रहे हैं सबसे डिस्कसिव पॉइंट है। यहाँ पर डिस्कशन बहुत ही लॉन्ग टाइम तक किया जा सकता है। यह बड़ा ही इंटरेस्टिंग फैक्ट होता है, जब इसमें कोई लोग घुसते हैं ना तो उनको बड़ा ही आनंद आता है, बड़ी ही मतलब एक इंटरेस्टिंग फीचर में आप बात, बात कर रहे हैं। तो इसलिए इस तरह की बातों को खूब डिस्कस करने से कई सारी चीजें हम कवर कर पाते हैं, कई सारे लेवल पर अपना कॉन्फिडेंस हम दिखा सकते हैं। मैंने कहा लगभग सभी संख्याएं आपकी परिमेय थी, लेकिन सभी नहीं थी, याद, याद रखना इस चीज को, वो बाद में मैं आपको डिस्क्राइब कर दूंगा। फिर इनको देख करके हमने संख्याओं के दो नेचर और डेवलप किए। मैंने जैसे अभी बताया कि कोई संख्या अगर लिखी गई तो संख्या के दो रूप बनकर आए, एक तो उसका इंटीजर, दूसरा उसका भिन्न फ्रैक्शनल। तो अब यहां पर जैसे जो जो संख्याएं विजिबल हैं लाइन पर, उन संख्याओं के नीचे अगर मैंने नोटिस किया तो वन था, दशमलव के बाद शून्य था, तो उन सभी संख्याओं को आपने इंटीजर कहा, जिसको आई से डिनोट करते हैं या तो जेड से डिनोट करते हैं। एक बात मैं बताना भूल गया, रैशनल को आप जो है क्यू से इंडिकेट करते हैं। चलिए, बाकी जो बीच बीच के गैप है, जैसे जीरो से एक, एक से दो, दो से तीन, मैंने कहा नहीं था कि अनंत संख्याएं संभव होती हैं, उन सभी संख्याओं को आप फ्रैक्शनल संख्या, भिन्न संख्या कह सकते हैं। दो पूर्णांकों के बीच की जो संख्याएं होती हैं उनको आप फ्रैक्शनल नंबर कह सकते हैं, भिन्न संख्या कह सकते हैं। हालांकि वो भी परिमेय होती हैं, लेकिन आप उनको भिन्नात्मक संख्या कह सकते हैं। लेकिन जो डिजिट अवेलेबल है, जो विजिबल है, लाइन पर दिख रहे हैं एग्जैक्टली, वो चाहे नेगेटिव हो चाहे पॉजिटिव हो, वो सब के सब आपके पूर्णांक होते हैं, वो सब के सब आपकी इंटीजर संख्याएं होती है। इसमें याद रखना, अगर कभी कोई भिन्न बनेगा तो नीचे हमेशा वन रहेगा, दशमलव के बाद हमेशा शून्य रहेगा। यह संख्याएं चाहे धनात्मक हो चाहे ऋणात्मक हो, ये सब की सब आपकी पूर्णांक कहलाती हैं, आपकी इंटीजर कहलाती हैं। इस पूर्णांक की बात करें तो सबसे पहले मैंने ऐसे कैटेगरी निर्धारित करी, माइनस इन्फिनाइट से लेके बढ़ते गए, minus two, minus one, zero, one, two, so on, plus infinite. तो इस तरह से जो हमारा एक कॉम्बिनेशन है लाइन का, अभी नोटिस करिए, इसके पहले अगर आपने देखा था कि इस तरह की लाइन थी, इस पर नंबर अवेलेबल थे, इस पर नंबर अवेलेबल थे, जबकि अभी जो मैंने लाइन बनाई वो आपने देखा कि लाइन ना बना के मैंने एक ब्रैकेट बनाया, मैंने एक, अ, मझला ब्रैकेट यहाँ पर लिया, उसमें कॉम्बिनेशन को रिप्रेजेंट किया। इन दोनों में बहुत ही अंतर है, जमीन आसमान का अंतर है, याद रखिएगा। क्यों अंतर है? क्योंकि ये जो ग्रुप है वह एक रेंज को डेवलप कर रहा है। आप देख रहे हैं यहाँ पर माइनस इन्फिनाइट से लेके प्लस इन्फिनाइट, मतलब पॉजिटिव नेगेटिव साथ साथ जो भिन्नात्मक है वो भी इंक्लूडेड है। भिन्न जब हटा दिया था तो जो पूर्णांक पूर्णांक केवल बचे थे, अगर उनको हम लेकर चल रहे हैं तो उनको केवल इंटीजर हम कह सकते हैं, जो विजिबल थे ऊपर उनको ही तो लेकर आए, बाकी सबको तो हटा दिए। मैंने वहां पर भी एक्सप्लेन किया इस बात को। ये पूर्णांक है जो तीन कैटेगरी में निर्धारित किया जा सकता है। सबसे पहले शून्य, जिसको हम न्यूट्रल कहते हैं, इसके इधर साइड राइट में जाएंगे तो पॉजिटिव, लेफ्ट में जाएंगे तो नेगेटिव। मतलब अगर पॉजिटिव में जा रहे हैं तो इंक्रीजिंग, बढ़ता क्रम, इधर लेफ्ट में जा रहे हैं तो घटता क्रम, और खुद वो जो है वो न्यूट्रल होता है, जैसे कि नाभिक में प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन होता है। तो आप देखते हैं कि proton positive, electron negative, neutron neutral होता है, बैलेंस बनाने के लिए होता है। उसी प्रकार से शून्य भी काम करता है। यहाँ पर शून्य केवल डिवीजन जनरेट करने के लिए होता है। थोड़ा सा कैटेगरी की बात करें तो धनात्मक में जो सबसे पहला, सबसे पहला जो जीरो के सबसे क्लोज्ड होता है धनात्मक पूर्णांक, वह सबसे छोटा होता है। ऋणात्मक की बात करें तो जो सबसे नजदीक होगा, सबसे क्लोज्ड होगा जीरो के, वो सबसे बड़ा ऋणात्मक पूर्णांक होता है। यह कैटेगरी है। इस पूर्णांक को मैंने कहा तीन कैटेगरी में फिक्स कर दिया, नेगेटिव, पॉजिटिव और शून्य जीरो, जो कि न्यूट्रल है। अब अगर इसके आधार पर मैंने फिर से कैटेगरी स्टार्ट की तो जीरो से लेकर के अगर मैं बात करूंगा सभी पूर्णांक की, जीरो से लेकर के, तो उनको हम होल नंबर कहते हैं, पूर्ण संख्या कहते हैं। जीरो को अगर छोड़ दिया जाए, एक से शुरू किया जाए तो सभी प्राकृतिक होती हैं, सबको हम नेचुरल नंबर कहते हैं। कुछ और होती हैं जो कि खुद से कटती हैं और एक से कटती हैं, मतलब उनकी केवल दो गुणनखंड होते हैं। मैं इसको एक्सप्लेन कर रहा हूं। वह आपकी अभाज्य होती हैं, जो दो के अलावा किसी अन्य और संख्या से भी कट जाए जिसके कम से कम तीन गुणनखंड हो, वह आपकी भाज्य संख्या है। बाकी दो कैटेगरी और है जिसको मैंने अलग से रखा है इसलिए क्योंकि वह नेगेटिव पॉजिटिव दोनों हो सकती हैं, जबकि इधर की जो चार कैटेगरी है वो केवल पॉजिटिव है, तो वो आपकी इवन भी हो सकती है और ऑड भी हो सकती है। इधर मैंने प्राइम की तीन और कैटेगरी रखी है, relative prime, co prime, twin prime, जो भी डिस्कशन का पार्ट है। अब आगे थोड़ा सा आप देखते जाइएगा तो आपको एक एक बात मैं बताता हूं। सबसे पहले मैंने कहा होल नंबर कि पूर्ण संख्या क्या है। अगर हम पूर्णांक की बात करें, शून्य से लेकर के जितनी भी काउंटिंग नंबर हो सकती हैं इन्फिनाइट तक, उनको आप होल नंबर कहते हैं, मतलब पूर्ण संख्या कहते हैं, पूर्ण पूर्णांक कह सकते हैं, पूर्ण संख्या कह सकते हैं। अगर हम शून्य को छोड़ करके एक से शुरू करके एकदम सेम टू सेम वही कैटेगरी को फॉलो करते चले जाएं तो यह आपकी नेचुरल नंबर हो जाती है। होल को डब्ल्यू से रिप्रेजेंट किया जाता है, इसको कैपिटल एन से रिप्रेजेंट किया जाता है। आप ऐसे कह दीजिए, देखिए सभी पूर्णांक, सभी प्राकृतिक संख्याएं पूर्ण हैं, बट सभी पूर्ण संख्याएं प्राकृतिक नहीं हैं। आप कैटेगरी के हिसाब से सोचिए, एक केवल सिंबल की मदद से हम लोग सिंबल की हेल्प से या सिंबल की वजह से इतनी बड़ी कैटेगरी यहाँ पर जनरेट हो गई है। प्राइम की बात करिए अभाज्य संख्याओं की, तो अभाज्य संख्याओं में हम कई चीजें कह सकते हैं। जैसे कुछ लोग कहते हैं जो संख्या स्वयं से तथा एक से कटे, बाकी किसी अन्य से ना कटे, वही संख्या अभाज्य है। तो दुनिया की हर संख्या स्वयं तथा एक से कटती है, लेकिन क्योंकि कुछ संख्याएं अन्य से भी कट जाती हैं, इसलिए सभी को हम अभाज्य नहीं कह सकते हैं। हम उन्हीं को अभाज्य कहते हैं जिसके केवल, जिसके केवल दो गुणनखंड हो, केवल दो गुणनखंड हो। दुनिया की हर संख्या के, के दो गुणनखंड तो फिक्स होते हैं, लेकिन दो गुणनखंड से ज्यादा भी संख्याओं के पास होते हैं, इसलिए और कम भी होते हैं। जैसे अगर बात करें, कुछ लोग कंफ्यूजन में रहते हैं एक को लेकर के कि एक क्या है, एक तो खुद से कट रहा और एक से कट रहा, लेकिन इसके केवल एक ही गुणनखंड है, एक फैक्टर है, इसलिए यह प्राइम की कैटेगरी में नहीं रखा जाता है।
शुरुआत अगर हम करें दो से, दो के पास दो गुणनखंड है, एक है और दो है, तीन है, पांच है, सात है, ग्यारह है, तेरह है, इस तरह के जितनी भी संख्याएं हैं जिनके केवल दो गुणनखंड है, मतलब वह खुद और एक, वह सभी संख्याएं आपकी अभाज्य संख्या हैं। डेफिनेशन में दिमाग में रख लीजिए, केवल दो गुणनखंड को लेना हमें हमारे लिए बहुत ही अनिवार्य टर्म है। मतलब और कोई डिवाइड ना कर पाए, साथ साथ हम ऐसे कह दें कि केवल दो ही लोग डिवाइड कर पाए, दो तो डिवाइड ही करें। जैसे एक को हम इसलिए नहीं कहते क्योंकि एक को तो केवल एक ही डिवाइड कर पाता, दो गुणनखंड कहाँ हो गए, इसलिए एक को प्राइम की कैटेगरी में नहीं रखा जाता है। इवन एक को हम कंपोजिट, जिसको हम भाज्य संख्या कहते हैं, उसकी कैटेगरी में भी नहीं रखते। अब यहां पर हम अगर कंपोजिट की बात करें तो हम कहते हैं कम से कम, कम से कम तीन गुणनखंड हो, कम से कम तीन गुणनखंड हो, मतलब दो गुणनखंड तो हर संख्या के होने ही होने। जैसे चार है, देखिए एक से कटेगा, चार से कटेगा, लेकिन साथ साथ दो से भी तो कटेगा। छह है, एक से कटेगा, छह से कटेगा, दो से भी कटेगा, तीन से भी कटेगा। कम से कम का मतलब तीन से चाहे जितने ज्यादा गुणनखंड हो उससे हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कम से कम तीन तो हो ना। इसलिए यहां पर एक को कंपोजिट के ही कैटेगरी में नहीं रखा जाता है। तो one is neither prime nor composite. और smallest prime number is two, सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या है, दो है। कंपोजिट नंबर आपने देखा जो कम से कम दो संख्याओं के बाद और भी संख्याओं से कटे, मतलब कम से कम तीन संख्याओं से कटे, तब तो वह आपकी भाज्य संख्या है, आपकी कंपोजिट नंबर है। इतना समझ में आया होगा। मैंने दो अन्य संख्याओं को भी एक्सप्लेन किया था, एक तो इवन नंबर के बारे में कहा, दूसरा ऑड नंबर के बारे में कहा। और इवन नंबर क्या है? इवन नंबर एक ऐसी संख्या है जो कि यहां पर दो से पूर्णतः कटे, मतलब ऐसे कह सकते हैं कि जो दो से पूरी तरह से कट जाए, चाहे वो धनात्मक, यहां पर एक कैटेगरी दिमाग में रखिएगा, यह आपकी पॉजिटिव तथा नेगेटिव दोनों हो सकती हैं, जबकि अभी तक की जो चार कैटेगरी थी वो आपकी केवल पॉजिटिव थी। जो केवल दो से कटे, ऐसे कहते हैं जो दो से कंप्लीटली कटे वह आपकी इवन है। हम ऐसे कहते हैं जिस संख्या के अंत में, एंड में शून्य मिले, दो मिले, चार मिले, छह मिले, आठ मिले, शून्य दो चार छह या आठ हो, वह संख्या आपकी इवन नंबर हो। चाहे जिस संख्या की भी बात करें, अगर अंत में शून्य दो चार छह या आठ है तो दो से कंप्लीटली डिवाइड हो जाएगा, मतलब वह एक सम संख्या है। ऑड नंबर जिसके अंत में एक हो, तीन हो, पांच हो, सात हो और नौ हो, तो वह संख्या आपकी ऑड नंबर है। ऐसे कोई कह सकता है कि जो दो से ना कटे वह ऑड नंबर है, वह विषम संख्या है। तो सम संख्या जो दो से कंप्लीटली कटे, विषम संख्या जो दो से कंप्लीटली ना कटे, वह आपकी जो है सम संख्या और विषम संख्या की कैटेगरी में आ जाता है। चलिए इसके बाद हम थोड़ा सा बात करते हैं जो हमने अभी तक पढ़ा, क्योंकि देखिए यह आपका कंप्लीट डिस्कशन था, कंप्लीट पॉइंट था, लेकिन जो कुछ भी पढ़ा अगर हम लोग इस फैक्ट की वजह से समझ पाए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आप सारी बातों को एक साथ नोटिस कर सकते हैं, एक साथ रिलेट कर सकते हैं। मैं कुछ बातें आपको इसमें समझा देता हूँ, आप लोग इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा तो प्रॉपरली समझ में आएगा।
मैंने कहा सभी संख्याएं जो क्लासिफिकेशन हुआ उनको कॉम्प्लेक्स कह रहे हैं, दो पार्ट में बटे, वास्तविक और काल्पनिक में। वास्तविक के दो पार्ट इरेशनल और रैशनल, रैशनल के दो पार्ट फ्रैक्शन और इंटीजर, इंटीजर के तीन पार्ट नेगेटिव, जीरो और positive, whole number, natural number, prime number, composite number, इसके भी दो पार्ट इवन नंबर और ऑड नंबर। यहाँ पर जो और मुख्य चीज बताने को है आपकी रिलेटिव प्राइम सापेक्षित अभाज्य, को प्राइम आपकी सह अभाज्य और ट्विन प्राइम आपकी जुड़वा अभाज्य संख्या है, जिसको हमें अगली क्लास में एक्सप्लेन करना है। फैक्ट के साथ कुछ फैक्ट लूंगा, जो कुछ भी पढ़ाया गया साथ साथ यहाँ पर इस टॉपिक से मैं कंटिन्यू करूंगा, अगली क्लास को आपको समझाऊंगा जो कि इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर कुछ बता, बातें बता देना जरूरी था। क्या, जैसे मैंने कहा कि चाहे रियल हो चाहे इमेजिनरी हो, दोनों कॉम्प्लेक्स होते हैं। तो आपसे कोई कहे कि क्या सभी वास्तविक संख्याएं कॉम्प्लेक्स है, सम्मिश्र है, तो आप कह दीजिए सर यस। लेकिन कोई कहे कि सभी सम्मिश्र संख्याएं वास्तविक होती है, तो आप कह दीजिए नो, नहीं होती हैं। हम कह रहे हैं सभी परिमेय संख्या वास्तविक संख्या होती है, तो आप कह दीजिए यस। लेकिन कोई कहे क्या सभी वास्तविक संख्याएं परिमेय होती, तो आप कह दीजिए नो, क्योंकि ये दो होती हैं। इसी प्रकार से कोई कह दे कि सभी पूर्णांक संख्याएं परिमेय होती हैं, तो आप कह दीजिए यस। लेकिन कोई कहे क्या सभी परिमेय संख्याएं पूर्णांक होती, तो आप कह दीजिए नो। मतलब ऊपर से नीचे नो बनता जा रहा है, नीचे से ऊपर यस बनता जा रहा है। मैंने कहा सभी प्राकृतिक संख्या पूर्ण होती है, तो आपने कहा यस। मैंने कहा सभी पूर्ण संख्या प्राकृतिक होती, तो आपने कहा नो। तो आपने उस कैटेगरी को भी नोटिस किया जो कि इस स्ट्रक्चर के माध्यम से आप प्रॉपरली समझ पा रहे हैं। आप स्क्रीनशॉट इसके लीजिएगा और इसको प्रॉपर समझ करके आगे बढ़िएगा। आशा करता हूँ ये चीजें आपको अच्छे से समझ में आई होगी, जो मैंने एक कंप्लीट डिस्कशन दिया about the introduction of the numbers and the classification of the number, संख्याओं के वर्गीकरण के बारे में। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप चीजों को समझ पाए होंगे। अगली क्लास में हम इसके बाद कंटिन्यू करेंगे, जहां से मैंने बताया इन फैक्ट्स को लेकर के अगले कॉन्सेप्ट को हम एक्सप्लेन करेंगे। आशा करता हूँ चीज़ें समझ में आई होंगी और आगे भी समझ में आती रहेंगी। हम लोग मिलते हैं अगली क्लास में, लेकिन इसके पहले मैं यही बताऊंगा कि जो भी प्रोसीजर है जो Ravi sir ने ऊपर बताया है, उधर भी मैं भी बता रहा हूँ कि आप किसी भी तरह से संस्थान की इनरोलमेंट के लिए जो नीचे का प्रोसीजर है, जो नंबर्स हैं, जो आप उस पर संपर्क कर सकते हो, संपर्क करके जितनी जल्दी से जल्दी हो सके बैच में इनरोल हो सकते हैं। बाकी चीज़ें जहां से मैंने आज शुरू किया यहीं से आपकी क्लास स्टार्ट होगी बैच में भी, और इसी पर डिस्कशन, इसी पर नंबर, इसी पर कैलकुलेशन, हर एक चीज़ को बिगिनिंग से लेकर के हम लोग अंत तक जाएंगे। इस बात से हम आज की क्लास को फिनिश कर रहे हैं। नेक्स्ट क्लास में इसके आगे डिस्कस करेंगे। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद।